बोलो श्री Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय, पन्ना धाम की जय, नौतनपुरी धाम की जय, महामंगलपुरी धाम की जय, श्री Krishna कन्हैया लाल की जय, सर्व सुंदर साथ की जय, धनी श्री देवचंद्र जी की जय, महाराजा छत्रसाल जू की जय। प्रणाम जी सुंदर साथ जी। आइए श्री कृष्ण त्रिधा लीला पुनरावृत्ति day three and this is the final day. आइए चलते हैं रिवीजन की ओर। सब सुंदर साथ मुस्तैद, होशियार, खबरदार तैयार हैं सभी आंसर देने के लिए। आप सोच रहे होंगे इतने जयकारे आज लगाने की क्या जरूरत थी, यदि छत्रसाल जी का लगाया जा सकता है, यदि धनी श्री देवचंद्र जी का लगाया जा सकता है, तो श्री Krishna जी का क्यों नहीं। आइए चलते हैं सुंदर साथ जी, सबके जयकारे लगाएं, अंदर से मन मुटाव मिटाकर सभी मिल जाएं। चलिए, कैमराज ऑन है ना, तभी हैंड रेज काउंट होगा यदि कैमरा ऑन होगा। आज कैमरा ऑन के बिना हैंड रेज नहीं लिया जाएगा जी। तो पहले आ रही हैं हमारी आशिमा जी, प्रणाम जी। एक चौपाई आपके साथ जल्दी से शेयर कर दूं सुंदर साथ जी, जब तक आशिमा जी आ रही हैं। बहुत प्यारी चौपाई सुबह सुबह मुझे भेजने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बस एक मिनट लूंगी मैं सुंदर साथ जी, आपका समय नहीं लूंगी। ये देखिए, जल्दी से उनपे एक नजर डाल लेते हैं चौपाई पे। यस, ये देखिए, तो ये है श्री प्रकाश हिंदुस्तानी की चौपाई है। सखी बेन सुन ना रही कोई पल, देखियो ए जीव। This is very very important word. यदि ये ए जीव को बल, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इन आड़ा था मन संसार, पर जीव निकस्या पार, वार के पार। अति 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 सुंदर जी। देखिए हे साथ जी, आप इस बात का विचार कीजिए कि ये जीव के बल का ही प्रभाव था कि बांसुरी की ध्वनि को सुनने के पश्चात कोई भी सखी पल भर के लिए भी ब्रज में नहीं रुकी। इनके मन के सामने भी संसार का आवरण था, किंतु जीव प्रेम में स्वयं को न्यौछावर कर चुका था, इसलिए वो भव सागर से पार होकर बेहद में पहुंच गया, रास में पहुंच गया, बीच में भी नहीं रुका सुंदर साथ जी, वो कारण प्रकृति में भी नहीं रुका। आइए इसको विचार कीजिएगा। कमलेश भाई जी, इनका आप प्रकरण नंबर बताइएगा एक बार। ये ज्योति सिंह जी से चौपाई मंगवाई गई, thank you Jyoti Singh ji, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। चौपाई नंबर चौबीस और प्रकरण नंबर कौन सा है भाई?
जी अनम्यूट एक बार फिर से, सॉरी।
Thirty two.
Thirty two, thirty two प्रकरण नंबर और चौपाई 24 सभी घर में देख सकते हैं, और इसकी अगली चौपाई में भी कुछ लिखा हुआ था। प्रणाम जी भाई, थैंक यू जी। आशिमा जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी, सभी सुंदर साथ को प्रणाम जी। आज हम प्रतिबिंब लीला की रिवीजन करते हैं, तो मेरे प्रश्न शुरू होते हैं। पहला प्रश्न, अव्याकृत ब्रह्म के महाकारण के कौन से भाग में अखंड ब्रिज का प्रतिबिंब पड़ा है?
अव्याकृत ब्रह्म के कौन से भाग में प्रतिबिंब पड़ा है अखंड ब्रिज का? जी, और जब तक हैंड रेज कर रहे हैं सुंदर साथ, कल की विनर्स जो टीम रही हैं वो हैं ब्रह्म ज्ञान, सेवा, इश्क, आनंद, रहनी और मेहर टीम्स जो हैं वो कल विनर रही हैं। आपको बहुत बहुत बधाई हो। तो अभी सेवा टीम के पास जा रहे हैं, बहुत कम हाथ खड़े हुए हैं सुंदर साथ जी इसमें, इट्स नॉट गुड, बहुत कम, सबको आता है तो कीजिए। डीपी सिंह जी, देवेंद्र भैया प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। महाकारण के शुद्ध कारण में, शुद्ध कारण में ब्रज के लिए।
महाकारण
हाँ जी।
अति सुंदर, परफेक्ट। अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध कारण में प्रतिबिंब पड़ा है अखंड ब्रज का। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। क्वेश्चन टू है, सबलिक के स्थूल में अखंड रास और अखंड ब्रिज के प्रतिबिंब पड़े हैं, सही या गलत?
आप दोहराते भी जाइएगा।
हाँ जी, सबलिक के स्थूल में अखंड रास और अखंड ब्रिज के प्रतिबिंब पड़े हैं, सही या गलत?
जी, सबलिक का स्थूल यानी टेन टेन। <laughs> जी, तो वसंत भाई रहनी से बहुत बहुत एक्साइटेड दिखाई दे रहे हैं इसमें आंसर देने के लिए। जी भाई, वो आपकी आवाज नहीं आ रही भाई, वो कुछ लगाया तो नहीं हुआ है आपने? नहीं ना, आवाज नहीं आ रही भाई आज। कोई बात नहीं, आप सही कह रहे हैं, आपकी उससे उत्साह से पता लग रहा था रैनी को काउंट किया जाएगा इसमें जरूर। प्रेम से पद्मा जी प्रणाम जी, आप लिख दीजिए वसंत भाई जी भाई।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। अव्याकृत का महाकारण और सबली का स्थूल एक ही है ना, इसलिए अव्याकृत के महाकारण में है।
तो उनका सही है कि नहीं जो उन्होंने बताया वो सही?
नहीं, सही है,
हाँ जी बिल्कुल सही, अति सुंदर, प्रणाम जी।
सही है, सही।
जी
हाँ जी, अगला प्रश्न है, प्रतिबिंबित रास लीला में केवल नूरी तन लीला कर रहे हैं, जबकि अखंड रास में नूरी तनों में क्या कोई जीव भी है?
अरे वाह, बहुत सुंदर। प्रतिबिंबित में केवल नूरी तन लीला कर रहे हैं, जबकि अखंड में क्या कोई जीव भी है? इश्क टीम से कुसुम गुप्ता आंटी, कल की शिकायत दूर की जा रही है, पॉइंट टू बी नोटेड।
प्रणाम जी। हाँ जी, अखंड रास में जीव भी लीला करे।
जी, तो प्रतिबिंब बिल्कुल सही। अति कौन से जीव लीला कर रहे हैं आंटी?
ब्रह्म सृष्टियों के जीव और राधिका जी का और Krishna जी का नूरी तन।
जी बहुत, हाँ जी बिल्कुल सही। प्रणाम जी, अति सुंदर इश्क टीम जी।
हाँ जी, अगला प्रश्न है, अव्याकृत ब्रह्म के कौन से भाग में Ved ऋचाओं का मुक्ति स्थान है?
जी अव्याकृत
अव्याकृत ब्रह्म।
जी, Ved ऋचाओं का मुक्ति स्थान। हमेशा प्रश्न पूछने वाले, सहयोगिता ही निभाने वाले, बनाने वाले कमलेश भाई जी। फिर से
शुद्ध कारण में है स्थान।
शुद्ध कारण जी, शुद्ध कारण में है Ved ऋचाओं का स्थान बोले ऐसा।
हाँ जी।
जी जी बिल्कुल। प्रणाम जी, प्रणाम जी। थोड़ी सी कट रही थी भाई जी।
हाँ जी, अगला प्रश्न है, प्रतिबिंबित रास के रास बिहारी जी ने किनको सुरताएँ धारण करने का आदेश दिया और क्यों?
अरे वाह, क्यों बड़ा इंपॉर्टेंट है, किनको आदेश दिया और क्यों दिया। हाँ जी, अर्चना जी मेहर टीम से प्रणाम जी।
प्रणाम जी। क्योंकि वेदों में इच्छा जाहिर की थी ना कि ये लीला हमारे साथ भी होनी चाहिए, तो रास बिहारी जी ने आदेश दिया था कि आप सुरता रूप धारण कर लो, प्रतिबिंबित रास बिहारी।
बिल्कुल सही। आज तक, आज तक उनको प्रेम की लीला पता ही नहीं थी ना, क्या करते थे वो आज तक Ved?
हाँ जी। मंत्र रूप में थे वो स्थूल में।
हाँ जी, तो ज्ञान ही प्रचार करते थे, तो प्रेम का उनको पता ही नहीं था अभी तक। पहली बार प्रेम की लीला देखी।
हम्म।
बहुत सुंदर, अति सुंदर, अति सुंदर। और एक बात और, प्रणाम जी, हमें जनरली जो प्रैक्टिस होती है ना वो होती है एक सुंदर साथ को अनम्यूट कर ही दिया गया है, उनका नाम ले लिया तो अब हैंड रेज क्यों करने हैं, यहाँ नहीं चलेगा, ये तोड़नी पड़ेगी परंपरा, क्योंकि हैंड रेज लास्ट तक काउंट हो रहे हैं सुंदर साथ जी।
प्रणाम जी।
कल तो असली विनर आएँगे मंडे को, क्योंकि अभी तो बराबर हो चुकी है पारी बारह टीमों में, तो अब मंडे को असली आएँगे, आज बहुत ध्यान से करने पड़ेंगे। अति सुंदर। अच्छा
प्रणाम जी।
प्रणाम जी। एक को, कोशिश करेंगे सुंदर साथ स्वयं को म्यूट करने की सेवा भी कर सकते हैं तो जरूर कीजिएगा उत्तर देने के बाद। जी आशिमा जी।
हाँ जी, अगला प्रश्न है, प्रतिबिंबित ब्रिज और प्रतिबिंबित रास में कोई समानता है?
प्रतिबिंबित ब्रिज और प्रतिबिंबित रास में, प्रतिबिंबित में क्या कोई समानता है? सोच में पड़ गए हैं सभी सुंदर साथ, पर हाथ खड़े कर दिए हैं सबने क्योंकि हैंड रेज काउंट हो रहे हैं। <laughs> बहुत बहुत सुंदर, अभी सोच रहे हैं पर हैंड रेज हो चुके हैं। तो हम चल रहे हैं रहनी टीम में ज्योति शाह जी। प्रणाम जी।
हाँ, ईश्वरीय सृष्टि के जीव के जो सुरता रूप में है वो कॉमन है उनमें।
ईश,
ईश्वरीय सृष्टि के जीव जो सुरता रूप में आए वो कॉमन है।
अच्छा प्रणाम जी। आपने प्रतिबिंबित बोला है ना आशिमा जी?
हाँ जी, प्रतिबिंबित।
तो मैं चल रही हूँ एक और, एक और के साथ सहयोगिता रहनी टीम से ही वसंत भाई जी, देखते हैं आवाज आ गई हो तो। प्रणाम जी। अभी भी नहीं आ रही भाई, लीव करके भी नहीं बोल सकती, पता नहीं वापिस आ पाएँगे कि नहीं, सौ हो जाएँगे। नहीं आ रही भाई, कोई बात नहीं, इसको सहयोगिता मान लिया जाएगा। सेवा टीम से सोनी बिटिया, प्रणाम जी। आज जागनी सेवा में अलग अलग बैठी हैं राधिका और सोनी, वेरी गुड <laughs> जी। सोनी बेटा, नहीं ये राधिका हो आप तो,
नहीं सोनी।
आप सोनी हो? मैं आपको ही राधिका समझती हूँ शुरू से और उनको सोनी। वेरी गुड। चलिए आप बोलिए सोनी बेटा, यही कंफ्यूजन क्लियर करनी थी आज Rajji ने। हाँ जी,
प्रश्न क्या था माता जी?
प्रतिबिंबित ब्रज और प्रतिबिंबित रास में क्या अंतर है उसमें, यही पूछा है।
समान समानता, समानता है तो बताएँ।
समानता, सॉरी अंतर नहीं समानता है, सॉरी। हाथ खड़ा किया हुआ है।
<laughs>
बहुत सुंदर, ब्यूटीफुल स्ट्रेटजी गोइंग ऑन, बहुत प्यारा। हाँ जी, तो इनके लिए हम चल रहे हैं। प्रतिबिंबित पे बहुत ध्यान देना है सुंदर साथ जी, प्रतिबिंब की नहीं प्रतिबिंबित वाली जो है। हम चल रहे हैं आ, रहनी के पास जा चुके, आनंद से ही, आपके आनंद से ही शशि बालाजी के पास। प्रणाम जी।
प्रणाम जी। इनमें एक समानता तो ये है कि दोनों में नूरी तन है।
जी।
दूसरी समानता ये है कि दोनों अव्याकृत के महाकारण में ही दोनों का प्रतिबिंब पड़ा है।
अरे वाह, कल किया है आपने, मैं आई थी आपकी मीटिंग में।
<laughs>
<laughs> बहुत सुंदर, प्रणाम जी, अति सुंदर रिवीजन, बहुत सुंदर उत्तर, इतना बहुत है आशिमा जी।
प्रणाम जी।
हाँ जी, और एक और है कि दोनों जो लीलाएँ हैं ये प्रतिबिंबित रास और प्रतिबिंबित ब्रज, इनमें ना तो कोई जीव है ना कोई शक्तियाँ हैं।
जी बहुत सुंदर।
हाँ जी, अगला प्रश्न है, बारह हजार दो नूरी तनों का प्रतिबिंब योग माया और काल माया में से कहाँ पड़ा है? योग माया के अव्याकृत के महाकारण के तुर्यातीत में या फिर काल माया में नए ब्रज के ब्रह्मांड में प्रतिबिंब की रास में?
ये तो ऐसा ये आता है सुंदर साथ जी आपको पहले से। Very good, you are so ahead, बहुत अहेड हैं आप, वेरी गुड। इसको एक बार रिपीट कर दीजिए।
हाँ जी, बारह हजार दो नूरी तनों का प्रतिबिंब योग माया और काल माया में से कहाँ पड़ा है? योग माया के अव्याकृत के महाकारण के तुर्यातीत में या फिर काल माया में नए ब्रज के ब्रह्मांड में प्रतिबिंब की रास में?
अरे वाह, मैं इतनी जल्दी नहीं सोच पा रही सुंदर साथ जी, सच सच बता रही हूँ। मिथिलेश जी सिंगार टीम से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। अव्याकृत के तुरीयातीत में महारास का प्रतिबिंब पड़ा है।
जी, तो बारह हजार दो कैसे हुए उसमें?
बारह हजार दो इसलिए हुए, बारह हजार तो सखियों के, एक राधा जी का और एक एक पिया जी का, उसमें जीव नहीं है लेकिन फिर भी तन तो है।
बिल्कुल बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, अति अति सुंदर, प्रणाम जी। हाँ जी, तो वो योग माया में ही है ना कि काल माया? राइट, परफेक्ट आशिमा जी।
हाँ जी, हाँ जी। अब स्क्रीन शेयर कर सकते हैं अ, शिल्पा जी।
जी, ये आ गया सहयोगिता जैसा क्वेश्चन सुंदर साथ जी, क्रमशः बताइए अब।
<laughs> क्रमशः बताइए। बारह हजार एक Ved ऋचाएं, सबलिक के स्थूल के शुद्ध कारण में, चार Ved और प्रतिबिंब की लीला, इनको क्रम से लगाएँ।
अरे वाह, बहुत सुंदर। One two three four five हैं ये सुंदर साथ जी। बारह हजार एक Ved ऋचाएँ सबलिक के स्थूल में, शुद्ध कारण में, और फिर नहीं, हाँ जी, चार Ved और प्रतिबिंब की लीला। सबलिक के स्थूल के शुद्ध कारण में तो ये फोर हैं, ये एक ही है।
फोर, फोर है ये।
सबलिक के स्थूल के शुद्ध कारण में, वही मैं सोच रही थी अकेला शुद्ध कारण नहीं आ सकता जी। और प्रति Ved प्रतिबिंब की ली-, Ved और प्रतिबिंब की लीला, वेरी गुड जी। तो हैंड तो रेज हो चुके हैं ऑलरेडी, वेरी गुड जी। अभी हम चल रहे हैं, इस टीम की बारी नहीं आई, समर्पण टीम की बारी आ चुकी है ना, मुझे लिख के भी बताइएगा आपकी टीम की बारी अभी ना आई हो, क्योंकि जल्दी में पता नहीं लगता सुंदर साथ जी। मेहर टीम से इंद्रावती जी के पास जाते, प्रणाम जी।
इंद्रावती जी के पास जाते। प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर चार, चार Ved चार चार वेदों में Ved ऋचाएँ वो सुरता बने Ved ऋचाएँ बने और प्रतिबिंब की लीला में आए। फिर वो प्रतिबिंब की लीला करने के बाद सौ साल के बाद सब लिख के स्कूल के शुद्ध कारण में वो अखंड हो गए।
अरे वाह, बिल्कुल सही।
बिल्कुल सही।
और आपके घर से बिल्कुल ऐसी आवाज आ रही है जैसे कि प्रतिबिंब की लीला में आप।
और आपके घर से बिल्कुल ऐसी आवाज आ रही है जैसे कि प्रतिबिंब की लीला में आप।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
आपके घर से भी आ रही है।
आपके घर से भी आ रही है।
जी।
हाँ जी, बिल्कुल सही है। तो सबसे पहले चार Ved, फिर बारह हजार Ved ऋचाएं, उसके बाद प्रतिबिंब की लीला में आई, फिर सबलिक के स्थूल के शुद्ध कारण में वो अखंड हो गई। अब अगला मैचिंग का क्वेश्चन है। इसमें रास बिहारी जी के नूरी तन के बारे में आपको मैच करना है। तो चार है पॉइंट्स ये। सबसे पहला है सबलिक का महाकारण।
जी, सबलिक के महाकारण में रास बिहारी जी से रिलेटेड क्या है? सबलिक के महाकारण में बहुत ओनली फोर्टीन हैंड्स रेज्ड। हाँ, अब जल्दी जल्दी बढ़ते जा रहे हैं। वेरी गुड सुंदर साथ जी। समर्पण टीम के पास मैं जाना चाह रही हूँ। समर्पण टीम के पास तरवीन गुप्ता जी, प्रणाम जी।
हाँ जी प्रणाम जी, प्रणाम जी सोनिया।
प्रणाम।
सबलिक के महाकारण में अ, अखंड हुआ।
हाँ जी,
हाँ जी, रा, रास अखंड हुई।
बिल्कुल सही, अति सुंदर, प्रणाम जी। पहला बिल्कुल सही, बत, पूरे नहीं बताने, पूरे नहीं बताने।
प्रणाम।
हाँ जी, बिल्कुल सही। अब आपकी ही टीम की बबीता अग्रवाल जी समर्पण से, प्रणाम जी बबीता।
हाँ जी प्रणाम दीदी। अव्याकृत का तुर्यातीत, ये ना दिख नहीं रहा थोड़ा सा। अव्याकृत का तुर्यातीत,
उसमें रास खेली या आवेश आया या नूरी तन का प्रतिबिंब पड़ा?
नूरी तन का प्रतिबिंब पड़ा।
हाँ जी, बिल्कुल सही, अति सुंदर, नूरी तन का प्रतिबिंब पड़ा। वेरी गुड। आप म्यूट कर लीजिएगा दीदी, ठीक है। अब चल रहे हैं इश्क टीम से नीना दीदी के पास। मुझे कृपया लिखकर बताइएगा यदि किसी टीम की बारी ना आई हो, आपकी खुद की नहीं आई कोई बात नहीं, टीम की आई है कि नहीं वो इम्पोर्टेंट है। नीना दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। केवल ब्रह्म में रास खेली।
केवल ब्रह्म में बिल्कुल परफेक्ट, अति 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 सुंदर नीना दीदी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी,
टीम ऑसम, प्रणाम जी। हाँ जी, आप अ, जी अनम्यूट म्यूट करते जाइएगा सुंदर साथ जी साथ साथ यदि हो सके तो।
प्रणाम जी।
अब मैं चल रही हूँ, मुझे ज्यादा सुंदर साथ इसमें दिखाई नहीं दे रहे। चितवन टीम से अंजू गिलोत्रा जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
जी। कृष्ण त्रिधा लीला की आप दिखाई नहीं दे रहा?
ये ना प्रणाम जी, एक मिनट। हाँ, अब दिखाई देगा। Krishna त्रिधा लीला की दूसरी लीला लिखा है रास।
दूसरी लीला में क्या हुआ? रास खेली, आवेश आया, अखंड हुआ या नूरी तन का प्रतिबिंब पड़ा? एक ही ऑप्शन बचा है।
इसमें आवेश आ, आवेश आया।
बिल्कुल सही, उनका आवेश आया। अति सुंदर, प्रणाम जी। अति अति सुंदर प्रश्न, अति सुंदर उत्तर सुंदर साथ जी।
प्रणाम जी।
और बहुत सारे हैंड्स रेज हो गए थे एंड में। वेरी वेरी गुड।
तो ये हमने देखा सुंदर साथ जी रास बिहारी जी के नूरी तन के बारे में। अब अगला प्रश्न है हमारा, इसको हमको सही करना है, जैसे कि सैंपल कमलेश भाई ने दिखाया था, तो उसी तरह का क्वेश्चन जो सहयोगिता में आ सकता है। तो फर्स्ट लाइन है, इसमें आपको सही करना है, कुछ गलती है जिसको आपने सही करना है। प्रतिबिंबित रास का स्थान प्रतिबिंबित ब्रज से नीचे है।
अरे वाह, बहुत सुंदर। ऐसे लग रहा है एक्चुअल सहयोगिता सबको पता लग गई है, इतने सुंदर उत्तर आ रहे हैं। ब्रह्म ज्ञान से स्तुति जी, प्रणाम जी। प्रणाम जी स्तुति, आपका अच्छा ऑफिस में होंगे, आप कर पा रहे हैं? कोई बात नहीं, नहीं हो पा रहा। ब्रह्म ज्ञान से डॉक्टर कनु भाई जी, प्रणाम जी।
हाँ जी, ये तो अ, व्रज से ऊपर है ना?
हाँ बिल्कुल सही, अति सुंदर कनु भाई जी, कंग्रेचुलेशंस।
व्रज से ऊपर है ये।
अति सुंदर ब्रह्म ज्ञान टीम, ब्यूटीफुल।
हाँ।
प्रतिबिंबित रास का स्थान प्रतिबिंबित ब्रिज से ऊपर है। वेरी गुड जी।
हाँ जी, नेक्स्ट है अब, वेदों ने सबलिक के स्थूल से इस अखंड रास के प्रतिबिंब को देखा।
वेदों ने सबलिक के स्थूल से इस अखंड रास के प्रतिबिंब को देखा। स्थूल से देखा, किसके स्थूल से देखा? जी सुंदर साथ जी बता रहे हैं। हाँ जी, हमारे बता रहे हैं अ, दक्षाबेन चितवन। आप दक्षाबेन चितवन लिख कर आए हैं आज। दक्षाबेन बहुत सुंदर। हाँ जी बताइए। प्रणाम जी। जी दक्षाबेन जल्दी से।
अव्याकृत के स्थूल में।
जी अव्याकृत के स्थूल से इस अखंड रास के प्रतिबिंब को देखा। बहुत सुंदर, अति सुंदर। प्रणाम जी। हिंट की सेवा बड़ी सुंदर हो रही है इधर। हाँ जी। <laughs>
हाँ जी। <laughs> अगला है, प्रतिबिंबित रास के बाल मुकुंद जी ने वेदों को सुरताएँ धारण करने का आदेश दिया।
ये सही है, इसको कुछ ठीक करना है या एक शब्द है ऐसा, एक को ही नहीं पकड़ना, बाकियों को भी पकड़ लेना है। कौन? <laughs> <laughs> बताइए सुंदर साची, आ कौन छे? चांद कमल आंटी प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। प्रतिबिंबित रास के रास बिहारी जी ने वेदों को सुरताएं धारण करने का आदेश दिया।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। आनंद टीम से आनंद पसरा, वेरी गुड, बहुत सुंदर चांद आंटी जी।
हाँ जी, अगला है, प्रतिबिंब की लीला में रास खेलने के बाद Ved ऋचाओं ने 112 वर्ष तक श्री Krishna जी के लिए विरह किया।
प्रतिबिंब की लीला में रास खेलने के बाद Ved ऋचाओं ने 112 वर्षों तक विरह किया। एक एक शब्द को ध्यान से देखिएगा, दो गलतियां भी हो सकती हैं जी। तो हैंड रेज मुझे दिख नहीं रहे, जिस टीम को मैं ढूंढ रही हूँ उसके नहीं दिख रहे सुंदर साथ जी, आप समझ रहे हैं ना मैं किनको ढूंढ रही हूँ जी। तो मैं जा रही हूँ कांता बेन, प्रणाम जी, सिंगार टीम से।
रास बिहारी
नहीं नहीं, ये तो निकल गया, प्रतिबिंब चौथा वाला चल रहा है कांता बेन।
बोलिए तो।
प्रतिबिंब की लीला में रास खेलने के बाद Ved ऋचाओं ने 112 वर्षों तक श्री Krishna जी के लिए विरह किया। इसमें गलती जी, 100 वर्ष किया, बिल्कुल सही हो गया ये, ठीक है।
सौ वर्ष किया, सौ वर्ष।
और कोई तो गलती नहीं है ना
और एक हो सकती है चेंज, एक और भी हो सकती है।
जी? बहुत सुंदर, बहुत सुंदर कांता बेन, अति सुंदर। मैं एक बार हैंड्स डाउन कर रही हूँ, कोई और गलती दिखाई दे रही है सुंदर साथ जी तो हैंड रेज करेंगे जी। One hand raised and one smiley came, गलती से हो गया होगा, स्माइली आ गई है जो जी। तो अरे वाह, कौन बता रहे हैं ये? नेहा ब्रह्म ज्ञान टीम से। रुकिए, मैंने किसी और को अनम्यूट कर दिया गलती से, सॉरी। ब्रह्म ज्ञान से नेहा जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। वो ग्यारह दिन की लीला के बाद सात दिन मथुरा की और चार दिन अ, सात दिन गोकुल के और चार दिन मथुरा के बाद विरह किया।
जी, वो बहुत सुंदर, अति सुंदर, उसी को ही प्रतिबिंब की लीला कहा जाता है। बहुत सुंदर, वेरी गुड। तो ये आशिमा जी आप बता दीजिए, ये अगर कुछ ऐड करना चाह रहे हैं।
हाँ जी, नहीं वो सही कह रहे हैं, उसमें प्रतिबिंब की लीला में 11 दिन के बाद और उसके बाद Krishna जी की जगह हम रास बिहारी जी भी बोल सकते हैं। तो प्रतिबिंब की लीला में वैसे तो 7 दिन के बाद है, पर 11 दिन के बाद Ved ऋचाओं ने 100 वर्षों तक रास बिहारी जी के लिए विरह किया।
हाँ जी। जी बिल्कुल, Krishna जी भी बिल्कुल परफेक्ट है सुंदर साथ जी, ऊपर से देखें तो, तो 112 की एक छिद्र ढूंढा, वो बहुत बिल्कुल बढ़िया था। हाँ जी।
हाँ जी, अब अगला है, अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध महाकारण में Ved ऋचाएँ अखंड हो गई।
अरे वाह, बड़ा सोना, बहुत सुंदर बनाया, बड़ा सोना बनाया। यस, अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध महाकारण में Ved ऋचाएं अखंड हो गई। बहुत ही सुंदर जी, सुंदर साथ जी, मेरी रिवीजन बहुत अच्छी हो रही है। बस मंजुला जी ईमान टीम से प्रणाम जी।
अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध कारण में Ved ऋचाओं अखंड हुई।
अरे वाह, बिल्कुल पर है पक्का ना?
पक्का।
अरे वाह, कितना भी इस बार हम वो कर दें पर सुंदर साथ नहीं डिगने का। इस बार हम लोग कल बात कर रहे थे कि भाई बोलते हैं पहले आप घुमाते थे सुंदर साथ को, अब सुंदर साथ आपको घुमाएँगे। <laughs> सहयोगिता में इतनी प्यारी रिवीजन आप कर रहे हो, it's a compliment for you all सुंदर साथ जी। जी
हाँ जी प्रणाम जी, बस मेरे प्रश्न यहीं तक थे, अब आगे शिल्पा जी पूछेंगी। सबको प्रणाम जी। सोनिया जी आपके चरणों में प्रणाम जी।
थैंक यू, थैंक यू इतने प्यारे प्रश्न करके सहयोगिता की, ट्रू सहयोगिता की प्रैक्टिस कराने के लिए। बस ऐसे ही आने वाले हैं सुंदर साथ जी, इनको पता भी नहीं है प्रश्न क्या है, फिर भी वेरी क्लोज बनाए हैं सुंदर साथ जी। अति अति सुंदर, क्योंकि धनी की प्रेरणा और शक्ति सबके अंदर कार्य करती हुई। जी शिल्पा जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी। हाँ जी, मेरा पहला प्रश्न है, आवाज आ रही है ना दीदी?
हाँ जी, हाँ जी।
जी, मेरा पहला प्रश्न है, प्रतिबिंब लीला कहाँ पर खेली गई? इसमें ऑप्शन है काल माया के ब्रह्मांड में यानी कि ब्रिज में, योग माया के सबलिक के कारण में, काल माया के ब्रह्मांड में वृंदावन में, योग माया के सबलिक के महाकारण के शुद्ध कारण में। मेरे ऑप्शन देने से पहले ही।
चार ऑप्शन, चार ऑप्शंस वाला प्रश्न आ चुका है, बहुत ध्यान से सुनना है। प्रतिबिंब और प्रतिबिंबित, बहुत ध्यान से सुनना है। प्रतिबिंब की लीला कहाँ खेली गई? तो हम चल रहे हैं, कौन सी टीम की बारी कम आई हो या ना आई हो, जरूर जरूर बताइए। ये देखो जरा, जागनी वाले आए हैं कि अरे हमारी टीम की बारी आई। वेरी गुड, अति सुंदर। जागनी से हम चल रहे हैं रमेश भाई जी की ओर। प्रणाम जी, वेरी गुड। मुझे बताते प्रणाम जी।
प्रणाम जी। काल माया के ब्रह्मांड में जो वृंदावन में खेली गई।
जी, प्रतिबिंब की रास वहाँ खेली गई। अति सुंदर, अति सुंदर रमेश भाई जी, ये परफेक्ट है। शिल्पा जी आप कंफर्म कीजिए।
हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल। हाँ जी, नेक्स्ट है, प्रतिबिंब लीला में क्या बांसुरी बजी थी, सही या गलत बताना है। प्रतिबिंब की लीला में क्या बांसुरी बजी थी?
प्रतिबिंब की लीला में बांसुरी बजती थी या बजी थी?
अरे वाह, ब्रह्म ज्ञान से रूबी जी के पास चलते हैं। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी। हाँ, प्रतिबिंब लीला में भी बांसुरी बजाई थी और फिर सखिया गए थे रास खेलने के लिए सब लोग।
तो कहाँ से गए थे सखियाँ रास खेलने के लिए?
अपने अपने घरों से, और यहीं के वृंदावन में बांसुरी बजाई थी Krishna जी ने।
अच्छा, अपने घर में थी गोपियाँ उस समय?
<laughs> नहीं नहीं, मतलब कि वहीं से लीला शुरू हुई थी जब बांसुरी बजाई थी और वो रास खेलने गई थी, तो वहीं से शुरू कर दी थी।
हम्म।
जी।
हम्म, बहुत बहुत सुंदर। तो इसमें बांसुरी बजी थी ना सुंदर साथ जी? बिल्कुल सही। अति अति अति, कितना भी घुमाओ मुझे घुमाएँगे। इस बार मेरी रिवीजन नहीं हुई, आई विल टेक दैट घूमने की रामत और वो जो रामत फूंदड़ी की है ना, इस बार सहयोगिता में मैं उसका बहुत आनंद अनुभव करूँगी जब आप सुंदर साथ मुझे घुमाया करेंगे। बहुत सुंदर, प्रणाम जी। I am so proud of you all. हाँ जी,
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबिंब लीला में श्री Krishna जी के तन में किन किन शक्तियों का समावेश है?
ये तो सबको आना चाहिए, मुझे आता है मतलब सबको आता है, क्योंकि मैंने तो एक साल से रिवीजन की नहीं है। अगर मुझे आता है तो सबको आता है, ये मुझे पता है। हाँ जी, तो आइए चलते हैं प्रतिबिंब की लीला में श्री Krishna जी के तन में शक्तियों का समावेश सबको पता होना चाहिए। And maximum raised award goes to this question. 54 hands raise हो चुके हैं। आई होप YouTube में भी सुंदर साथ बैठे नहीं होंगे, वो लिख रहे होंगे जिन जिन को प्रश्न आते हैं। हाँ जी, ईमान से रंजना त्रिवेदी जी ने ये हैंड रेज किया हुआ है, तो इसलिए मैं आ रही हूँ आपके पास। निर्मला दीदी, नेक्स्ट टाइम मैं आपके पास आऊँगी। प्रणाम जी रंजना जी।
रास बिहारी जी की शक्ति आई थी।
Very good. श्री Krishna ji में रास बिहारी जी की शक्ति आई थी, आवेश आया था, अति सुंदर। धनी जी का जोश आवेश आया था, ये एक्स्ट्रा है, आया था।
हाँ जी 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 आया था।
प्रणाम जी, प्रणाम जी। धनी जी का जोश आवेश नहीं, रास बिहारी जी का आवेश आया था, बिल्कुल सही बताया आपने। हाँ जी,
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबिंब लीला, प्रतिबिंब की लीला में क्या सभी तन कालमाया के थे, सही या गलत?
प्रतिबिंब की लीला में क्या सभी तन काल माया के ही थे या फिर योग माया से ले आए थे थोड़े से तन? हम चल रहे हैं निर्मला बेन के पास। प्रणाम जी, और वो है जागनी टीम से। प्रणाम जी।
सही है, मतलब गलत है, स- सारे तन कालमाया के ही थे।
अरे वाह, बिल्कुल सही। मैंने जो ऐड किया था वो गलत है, इनका तो सही था। बिल्कुल आपने बिल्कुल सही बताया कि काल माया के ही थे। बिल्कुल परफेक्ट आंसर जागनी टीम, अति सुंदर जी। अगर किसी का अनम्यूट छूट गया हो सुंदर साथ जी म्यूट करते जाएँगे स्वयं जी।
हाँ जी, नेक्स्ट है, कुल कितनी सखियाँ ने श्री Krishna के साथ प्रतिबिंब की लीला में रास खेली? कुल कितनी सखियाँ, टोटल कितनी थी?
जी, कितनी सखियों ने प्रतिबिंब की लीला में श्री Krishna जी के साथ रास खेली? तो जो हैंड रेज जिनको नहीं करना आता स्क्रीन पे वो कीजिए, मैं उनके पास हूं अभी सुंदर साथ जी, उनके पास भी देख रही हूँ। जिनको स्क्रीन पे हैंड रेज नहीं करना आता उनको ले रही हूँ अभी। तो यदि नहीं आता तो I am there. Ranjana ji हो चुकी हैं, निर्मला बेन हो चुकी, उनके अलावा यदि हैं तो कृपया हैंड रेज कीजिएगा सुंदर साथ जी। हाँ जी, आ, हम चल रहे हैं इश्क टीम के पास चल रहे हैं, जिनका कम नंबर आया हो या बिल्कुल ना आया हो जरूर बताइएगा। हाँ जी, हम चल रहे हैं सुरक्षा आंटी मेरी प्यारी। हाँ जी, प्रणाम जी सुरक्षा।
Krishna इस रस लीला में छत्तीस हजार सखियों ने रास खेली।
अरे वाह सुरक्षा आंटी, प्रश्न बदलने की रामत ही नहीं करने दी आपने इस बार, ऐसे कैसे? बिल्कुल सही, परफेक्ट, बिल्कुल परफेक्ट बताया आपने, मुझे बदलना ही नहीं पड़ेगा अब।
ठीक नहीं है? ये सब काल माया के टीम ने छत्तीस हजार सखियों ने रास लीला खेली।
बिल्कुल सही, अति सुंदर। साथ में थोड़ा सा ए, थोड़ा सा और ऐड कर देते हैं, एक जना रह ना गया हो। बिल्कुल सही बता दिया आपने, अपने को तो हमने काउंट कर लिया। तो इन्हीं की टीम के ही, इश्क टीम के पास ही मैं सहयोगिता हल्की सी, आज आंटी ने सारे कवर कर दिए हैं, तो मैं जा रही हूँ अंजू सेठी दीदी के पास। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम। छत्तीस हजार एक।
जी, तो वो एक कौन है?
राधा जी।
बिल्कुल सही, राधिका जी बस रह गए थे। अति सुंदर, परफेक्ट। और इश्क टीम में सबकी बारी आ चुकी है जो राइट स्पेलिंग्स लिख कर आए हैं अभी तक। जी हाँ जी।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबिंब की लीला में जीव कहाँ से आए थे? प्रतिबिंब की लीला में जीव कहाँ से आए?
अरे वाह, ये बड़ा अच्छा प्रश्न बना है ये। प्रतिबिंब की लीला में जीव कहाँ से आए? रुकिए, मैं साथ साथ ये भी चेक कर रही हूँ कि इनका नंबर थोड़ा कम आ रहा है। तो हाँ जी, आई थिंक मेहर के स्पेलिंग्स अगर आप सब, आप सभी ना स्पेलिंग्स ये एकदम सेम लिख कर आया करें, मैं वही ढूंढती हूँ उसमें फिर, ठीक है। तो अभी मैं जा रही हूँ, हाँ जी, प्रतिबिंब की लीला में क्या कहाँ से आए थे, एक बार फिर से बोलिएगा, जीव कहाँ से आए थे?
जीव, जीव कहाँ से आए?
हाँ जी, मैं ढूंढ रही हूँ, मेहर को ढूंढ रही हूँ। सुंदर साथ जी इस समय बहुत सुंदर हाथ खड़े हो चुके हैं। M E H A R ही रखिएगा। स्नेह दीदी प्रणाम जी, कैमरा ऑन नहीं है आपका। प्रणाम जी। जी दीदी,
हाँ, क्वेश्चन दोबारा बोलना।
प्रतिबिंब की लीला में जीव कहाँ से आए थे?
नए बने थे ना?
सारे नए बने थे?
हाँ, नए बने थे प्रतिबिंब की लीला में।
क्या, क्या जीव नए, क्या जीव नए बन सकते हैं महाप्रलय होने के बिना?
आ, फिर नहीं।
जी, हम मेहर के पास ही चल रहे हैं आपकी सहयोगिता निभाने के लिए हमारे पास। जी प्रवीण भाई जी प्रणाम जी, मेहर से।
हाँ, जीव नए ही थे, खाली विष्णु जी का जीव, अ, जीव विष्णु जी का था, वो सोलह कलाएं डाल के किया वो बना हुआ था, बाकी सब जीव नहीं थे।
जी। तो ब्रह्म सृष्टि के भी नए थे, कहाँ से आए थे भाई वो जीव?
जीव तो सब वो दूसरे ब्रह्मांड से भी लिए होंगे।
वेरी गुड, वेरी गुड, यही सुनना चाह रहे थे, दूसरे ब्रह्मांड से भी मंगवाए गए थे। तो, अ, अभी डिटेल में नहीं जाएँगे, इनमें कुछ जीव ऐसे भी थे जो दूसरे ब्रह्मांड से मंगवाए गए थे। अति अति सुंदर। आप शिल्पा जी कुछ इलेबोरेट करना चाहें तो कर सकते हैं।
नहीं, बिल्कुल सही है, आ, दूसरे ब्रह्मांड से ट्रेवल होकर आए थे।
परफेक्ट, अति सुंदर
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिबिंब की लीला में क्या राधा जी और गोपियों में एक ही तरह की सुरताएं थी, और अगर थी तो वो कौन सी सुरताएं थी?
जी। एक बार
प्रतिबिंब की लीला में क्या राधा जी और गोपियों में एक ही तरह की सुरताएं थी, अगर थी तो वो कौन सी सुरताएं थी?
वाह, प्रतिबिंब की लीला में राधा जी और गोपियों में। तो मैं चल रही हूँ, एक तो, आ, हमारी कौन सी टीम का, जिन जिन टीम का नंबर कम आया है तो उनके पास चल रही हूँ। सबसे पहले रहनी टीम के पास जा रही हूँ मैं, रहनी, और फिर मैं प्रेम के पास भी आऊँगी इसके बाद। रहनी से पन्ना बेन, प्रणाम जी पन्ना बेन, आप कैसे हैं अभी?
ठीक है। <laughs> बहुत बढ़िया।
प्रणाम जी, शुक्र है।
दोनों, हाँ, दोनों में एक ही थी सुरताई, Ved रुचाई की सुरताई थी।
हाँ जी, तो ये बड़ी वाली गोपियाँ तो ठीक है, छोटी वाली गोपियों में कुछ और था? बिल्कुल सही बताया आपने जी।
और छोटी, हाँ, छोटी वाली गोपी में Ved रुचाई की सुरताई थी।
अरे वाह, बिल्कुल सही। आप जानते हैं सुंदर साथ जी, पन्ना बेन का एक्सीडेंट हुआ था एंड यू शायद टीम वालों को पता भी ना हो कि उन्होंने क्या-क्या सहन करके, पर मजाल है सहयोगिता की कोई टीम मीटिंग मिस कर दी हो उन्होंने, या फिर आना कम किया हो, या अपनी ये छोड़ दी हो प्रैक्टिस करनी। नहीं नहीं नहीं, चाहे हॉस्पिटल में बैठे हो, बहुत भयंकर एक्सीडेंट हुआ था उनका, बैठे बैठे। वेरी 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 गुड सुंदर साथ जी, जो ये भाव अंदर होते हैं ना, ये आपको विशेष बनाते हैं। आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। अब एक और बात पन्ना के साथ जुड़ गई, पन्ना बेन के साथ। पहले तो इनके घर में मूल मिलावा हुआ करता था, और अब सेवा भाव जो आपने दिखाया, ईमान और बल दिखाया, वो भी। प्रणाम जी। ये विशेषताएं, ये विशेषण जुड़ते रहने चाहिए। हाँ जी, एंड थैंक यू मुझे ये बताने के लिए जिन सुंदर साथ जी ने बताया था। आप समझ गए ना जी।
हाँ जी, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिबिंब की लीला में कुमारिकाओं की सुरता कहाँ से आई और कितनी आई?
कुमारिकाओं की सुरता प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की ही लीला चल रही है, इन दोनों सखियों ने करवानी वही है, फोकस रखिए वहां पे। तो किम कुमारिकाओं की कहाँ से आई और कितनी आई? प्रेम टीम के पास मेरा इस टाइम जो, हाँ जी, प्रेम से हैंड रेज होने चाहिए इसमें सुंदर साथ जी, मैं उन पे फोकस कर रही हूँ इस टाइम। प्रेम टीम से कितने हाथ खड़े हो रहे हैं? प्रभा जी प्रणाम जी। हाँ जी प्रणाम।
प्रणाम जी।
आपके दो डिवाइसेस है ना, दो डिवाइसेस में से एक बंद कर लीजिए मम्मी जी। हाँ जी, अब उत्तर दीजिएगा।
पब्लिक के कारण में जो ब्रिज खंड हुई थी, अभी भी आवाज आ रही है?
हाँ जी, एको आ रहा है थोड़ा सा ना दूसरे डिवाइस।
सबलिक के कारण में जो ब्रिज खंड हुई थी, वो वाले जो ईश्वरी सृष्टि के जीव थे ना, वो सुरता रूप में प्रतिबिंब रास प्रतिबिंब में आए थे।
अरे वाह, बिल्कुल सही सटीक उत्तर दिया। मैं वेट कर रही थी, पता नहीं ये प्रश्न आना था, मुझे ये नहीं पता था। बिल्कुल सही, अति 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 सुंदर, बहुत प्यारा उत्तर दिया। मैं ना मम्मी, मैं वेट कर रही थी कि इसका कभी भी उत्तर आएगा तो क्या देंगे। हम कहते हैं, मैंने पढ़ा भी है इसको, पीडीएफ्स में भी पढ़ा, जीवों की सुरता आई और जीव सुरता रूप में आए, बोथ थिंग्स आर डिफरेंट. सुंदर साथ जी, ये आज ही पीडीएफ पढ़ी तो ये विचार दिल में आया था, मुझे लगा था मैं आपको बताऊंगी, रिवीजन सेशन के बाद बताऊंगी जी, याद रखिएगा, मैं भूल ना जाऊं।
हाँ जी,
जी शिल्पा जी।
और कितनी आई थी ये भी बता दीजिए।
हाँ जी, ये तो प्रभा जी से ही पूछना था वापस से, आप ही बताइए मम्मी कितनी आई थी?
चौबीस हजार।
हाँ जी, बिल्कुल सही, अति सुंदर, प्रणाम जी, वेरी गुड। अब मैं नेक्स्ट बता रही हूँ कौन सी टीम के पास आ रही हूँ, हैंड रेज होने चाहिए, फिर ना कहना कि बारी नहीं आई है हमारी टीम की, तो मुझे बताते भी जाइए कि किनकी टर्न कम आई है। सेवा के पास आ रही हूँ मैं सुंदर साथ जी। जी
हाँ जी, प्रतिबिंब की लीला किस किस ने खेली, संख्या बताएं, सिर्फ संख्या बतानी है हमें कि प्रतिबिंब की लीला में किस किस ने खेली। प्रतिबिंब की लीला किस किस ने खेली?
प्रतिबिंब की लीला किस किस ने खेली सुंदर साथ जी? ऐसा नहीं है बारी सेवा की आने वाली हैंड रेज नहीं करेंगे, वो शांता जी बड़ी एक्सपर्ट हैं काउंट करने में, तो काउंटिंग पूरी हो रही है। सेवा के पास जा रही हूं मैं, और सेवा के हैंड रेज कितने हुए हैं हम जा रहे हैं। फाल्गुनी शाह जी, आपकी आवाज सुनेंगे आज। प्रणाम जी दीदी।
मैम जी प्रति क्वेश्चन फिर से बताइए।
हाँ जी, प्रतिबिंब की लीला किस किस ने खेली?
प्रतिबिंब लीला ने ईश्वरी सृष्टि और नया जीव छत्तीस हजार काउंट है।
जी, वेरी गुड, वेरी गुड। तो एक तो ईश्वरी सृष्टि आपने बताया, उनके जीव सुरता रूप में आ गए थे, है ना?
हाँ।
और ब्रह्म सृष्टियों के तनों में किसने खेली? काल माया में हुई है प्रतिबिंब की रास, है ना?
हाँ।
तो ब्रह्म सृष्टियों के तनों में किसने खेली?
नई सखिया जो नया।
बिल्कुल बिल्कुल सही।
हाँ।
नई सखियां कहाँ से आई थी? वेरी गुड, बहुत सुंदर बताया। कि, किंजू जी साथ में सही, आपने घबराना नहीं, नए सुंदर साथ जरूर बोलिए।
Ved ऋचाओ
बिल्कुल सही,
Ved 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 रुचा।
बारह हजार Ved
बस ये सहयोगिता ट्रू एग्जाम्पल मिल गया। ऐसे ही सहयोगिता होनी है, एक सुंदर साथ बोलेगा दूसरा ऐड करेगा।
पहली बार।
Very good, so proud of you Falguni दीदी, प्रणाम जी। और किंजू जी आपने बिल्कुल सही बता दिया, रिपीट कीजिए एक बार जी।
बारह हजार Ved ऋचाएं। दीदी मैं रोज ज्वाइन नहीं हो पाती हूँ जूम में, लेट हो जाती हूँ तो YouTube में देखती रहती।
हाँ जी, कोई बात नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता। धनी जी के दिल में परमानेंट सारी सारी आत्माएं पर पर आत्म उनके दिल में और आत्माएं उनकी प्रतिबिंब स्वरूपा। अति सुंदर Ved ऋचाएं बारह हजार ही थी।
बारह हजार एक या दो शायद ऐसा था।
वेरी, हाँ जी <laughs> बिल्कुल रफली बारह हजार ही कहते हैं आप, आप सही थे इसमें भी। तो बारह हजार एक क्योंकि राधिका जी भी थी उसमें। वेरी गुड। हाँ जी,
हाँ जी, ये छत्तीस हजार ही है।
कौन?
क्या छत्तीस हजार ने ही खेले थे प्रतिबिंब की लीला जो खेली थी? अभी आंसर आया छत्तीस हजार, तो क्या सिर्फ छत्तीस हजार ही थे?
एक दो और रह तो नहीं गए सुंदर साथ जी? कोई कोई वो बता दीजिए, एक दो और हैं। डोंट वरी, आपकी आवाज नहीं आ पा रही वसंत भाई, you are counted in every hand raise, every answer, don't worry, मैं वो देख पा रही हूँ, आपको उत्तर आते हैं, ठीक है। तो अभी मैं जा रही हूँ, कौन सी टीम के पास जा रही हूँ वो भी बताती हूँ, हैंड रेज करते रहिए कृपया। मैं जा रही हूँ चितवन टीम के पास सुंदर साथ जी। भाई मुझे बताइएगा अगर कोई टीम रह जाए या कम आए ना, मैं इसमें बहुत वीक हूँ। तो नरेश शर्मा भैया प्रणाम जी।
छत्तीस हजार दो।
वेरी गुड, बहुत सुंदर, अति सुंदर। छत्तीस हजार तो ये हो गए, और दो कौन है भाई?
ये
हाँ जी
Krishna जी और राधा जी, Krishna जी और राधा जी।
बिल्कुल बिल्कुल सही, very good, so proud of you. और हर बार आपने हैंड रेज किया उसके लिए बहुत सुंदर। तो ये Krishna जी में कौन आया था उसमें प्रतिबिंब के लिए?
रास बिहारी जी की शक्ति, रास बिहारी जी की शक्ति।
अरे वाह, क्या बात है, क्या रिवीजन की है भैया। राधा जी में कौन आया था?
राधा जी में Ved ऋचा की शक्ति।
क्या बात, आज तो मिथिलेश दीदी भी नहीं बैठी हुई पास में, भैया को सारा आता है। <laughs> बहुत सुंदर भैया, वेरी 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 गुड, अति सुंदर। ऐसे बोलना है सुंदर साथ जी, सब सुंदर साथ को इट्स एन एग्जाम्पल कि कैसे पहली बार सुनते हुए सुंदर साथ को बोलना है, और वो भी बिल्कुल सटीक, वेरी गुड जी। और, और भी था कोई? अच्छा, ये तो प्रेम से कमलेश भाई से ही पूछते हैं। प्रणाम जी भाई।
पूछा है कि प्रतिबिंब लीला पूछा है, प्रतिबिंब रास नहीं पूछा। तो प्रतिबिंब लीला तो पूरा ब्रज में ही आ गया ना।
ओ ये देखो जरा, ये सहयोगिता बनाने वाले ही पकड़ सकते हैं ये तो। जी। प्रतिबिंब
वैसे तो मथुरा में भी आता है प्रतिबिंब लीला, तो मथुरा में भी हुई थी चार दिन।
सात दिन गोकुल, चार दिन मथुरा में भी हुई थी। प्रतिबिंब रास नहीं पूछा, प्रतिबिंब लीला पूछ लिया।
सब आ गए।
वेरी गुड। प्रतिबिंब में तो चार दिन मथुरा में भी हुई थी, बिल्कुल सही बोल रहे हैं, अति सुंदर, वेरी गुड। यही, यही बोल रहे थे आप शिल्पा जी कि कोई और?
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल यही है।
अरे वाह, ऐसे बनाया था। <laughs>
हाँ जी, नेक्स्ट है।
ये तो हमारा प्रश्न चुरा लिया है।
ओहो, बदलना पड़ेगा अब। <laughs> बदलना पड़ेगा जी।
हाँ जी, नेक्स्ट है, प्रतिबिंब की रास में कितने स, प्रतिबिंब की रास कितने समय तक खेली गई?
अब रास बोल रहे हैं, अब लीला नहीं बोल रहे। <laughs> प्रतिबिंब की रास कितने समय तक खेली गई? हाँ जी, तो आज ऐसे थोड़ी ना हो सकता है, शशि गुप्ता जी की बारी तो आनी चाहिए। इतनी सुंदर रिवीजन कर रही हैं वो, प्रेम से, इतने प्रेम से कर रही हैं। स्पीकर,
अभी भी चल रही है वो।
हाँ जी,
अभी भी चल रही है तो अभी भी चल रही है वो अखंड नहीं हुई है प्रतिबिंब की रास।
नहीं नहीं, अखंड नहीं पूछा उन्होंने शशि दीदी, उन्होंने पूछा प्रतिबिंब की लीला की रास कितने समय तक चली, अखंड नहीं पूछा उन्होंने।
हाँ क्या पूछा एक एक सौ बारह था ऐसी कुछ था शायद।
ऐसे ही कुछ था शायद। अब सहयोगिता निभानी पड़ेगी। कौन से सुंदर साथ, अब प्रेम के साथ कोई और टीम सहयोगिता निभाएगी तो आनंद आएगा। आपके साथ आपकी टीम का नाम नहीं लिखा हुआ, मैं आपके पास आने वाली थी पर मैं नहीं आ रही क्योंकि टीम का नाम नहीं लिखा हुआ। सुंदर साथ जी, चंदना शर्मा जी रैनी ग्रुप से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। कैसा हूँ?
हाँ,
प्रतिमा लीला ग्यारह दिन। सात।
हाँ जी, बोल दीजिए पूरा, सात दिन क्या?
चा, सात दिन की दी चार दिन मथुरा और वो सात दिन गोकुल नहीं ऐसे कुछ था भूल गए थे।
अच्छा, सात दिन गोकुल चार दिन मथुरा या चार दिन गोकुल चार?
नहीं नहीं गोकुल गोकुल और चार सात दिन गोकुल और चार दिन मथुरा मिला के ग्यारह दिन सॉरी।
बिल्कुल सही। अच्छा बताइए, सात दिन गोकुल चार दिन मथुरा या चार दिन गोकुल सात दिन मथुरा?
नहीं सात दिन गोकुल चार दिन मथुरा। <laughs> इसलिए तो बोलती हूँ ना माहिर हूँ।
<laughs> अरे आपने ये मंत्रा दिया है कल, ये मंत्रा दिया है कि मैं गलतियों में माहिर हूँ। बहुत सुंदर, मैंने सीखा है उससे कल, अति सुंदर। जी शिल्पा जी आप बता दीजिए।
हाँ जी, अ, प्रतिबिंब की रास पूछिए कि रास में कितने समय तक खेली गई थी रास।
केवल रास पे फोकस करना है सुंदर साथ जी, ये तो सबको आता है। ये बताएँगी हमारी किरण गोहिल जी ईमान से। प्रणाम जी।
अ, प्रणाम जी दीदी। एक रात्रि की और अ, आदि नारायण उनको छह महीने तक खींच ली। प्रणाम जी।
अरे वाह, तो एक रात्रि की रास ही हुई, सात दिन वहाँ रहे तो नहीं करते होंगे कुछ वैसे?
नहीं, एक रात्रि की ही थी, पर आदि नारायण आदि नारायण में इतनी अच्छी लगी उनको तो उन्होंने छह महीने तक की उन रात को खींच, रात छह महीने तक लंबी।
ये ये बहुत सुंदर उत्तर है, इस पे थोड़ा सा ध्यान भी देना चाहिए हमें और इस पे देखना चाहिए। सात दिन वहाँ रहे होंगे Krishna जी। जी भाई,
तो प्रतिबिंब लीला में आई ना, प्रति रास तो एक ही रात्रि की थी ना, छह महीने लंबी।
अब जी जी नहीं, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर है जो हमने किया हुआ है। प्रतिबिंब की रास तो उतनी ही थी, पर वैसे रास लीला तो उन्होंने रोज गोपियाँ मिलने तो जाया ही करती होंगी Krishna जी से, कि नहीं?
हाँ, जो नकल किया वो तो एक रात में ही किया ना, जो छह महीने लंबी।
बिल्कुल सही, अति सुंदर, परफेक्ट, वेरी गुड। तो जो प्रतिबिंब किया ना, योग माया का प्रतिबिंब, वो किया छह महीने की रात्रि में। वेरी गुड, अति अति सुंदर, ब्यूटीफुल। हाँ जी,
हाँ जी, नेक्स्ट है, प्रतिबिंब की लीला में श्री Krishna ने ग्यारह वर्ष बावन दिन की लीला की थी, सही या गलत?
रिपीट भी कर दीजिए।
प्रतिबिंब की लीला में श्री Krishna ने ग्यारह वर्ष बावन दिन की लीला की थी, सही या गलत?
ओ, ग्यारह वर्ष बावन दिन। जी, ये बताएँगे हमारे बबीता दीदी, आपकी बारी नहीं आई ना समर्पण में? जी प्रणाम जी।
नहीं, कम आई है दीदी। प्रणाम जी दीदी, गलत है। वहां तो ग्यारह दिन की लीला हुई थी, प्रतिबिंब की रास बिहारी की प्रवेश नहीं की थी वो भी।
हम्म, बिल्कुल सही, अति सुंदर। ग्यारह साल बावन दिन नहीं हुई थी, अति सुंदर जी। ये गलत है इसका मतलब। बहुत सुंदर बबीता दीदी।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा लंबा है, लॉन्ग आंसर्स में है ये। किस प्रकार से श्री Krishna ने मथुरा में चार दिन व्यतीत किए? किस प्रकार, किस प्रकार से श्री Krishna जी ने मथुरा में चार दिन व्यतीत किए?
क्या क्या किया उन दिनों में, किस प्रकार से व्यतीत किए? कल मुझे जिन सुंदर साथ ने बोला था, मेरी टर्न नहीं आई, मैंने उनके नाम लिख रखे हैं, उनका हैंड रेज नहीं हुआ है। पॉइंट टू बी नोटेड सुंदर साथ जी, इस प्रश्न पे मैं उन्हें ढूंढ रही हूँ, उन सबका हैंड इस पे रेज नहीं हुआ है, उनको मैं ढूंढ चुकी हूँ, अब उनकी तरफ से शिकायत नहीं आनी चाहिए। जी नीलम दीदी प्रणाम जी रहनी से।
उन्होंने <clears throat> कंस को मारा था और जो अ- अग्रासुर वगैरह जो कंस के साथ जो राक्षस थे उन्होंने उनको मारा था।
जी बहुत सुंदर। अघासुर बघासुर तो छोटे होते ही मार दिए थे उन्होंने, है ना? तो इसमें और भी आता है, और भी आता है, आप ही की टीम वो निभाएगी इसमें, आप ही की टीम आपके साथ। जी हमारी ज्योति जी का भी हैंड रेज है। प्रणाम जी ज्योति जी।
हाँ, उग्रसेन को टीका दिया, फिर अ, कंस ब- कंस को कंस का वध।
वो आपको नहीं किया था ज्योति दीदी, एक मिनट रुको, मैं ज्योति सिंह जी को करना था। प्रणाम जी, आप उत्तर दे चुके हैं, सॉरी सॉरी। हाँ जी
वो भी ज्योति ही है।
जी, इतनी ज्योति है आपके पास, वैसे इतना तो प्रकाश है रहनी में।
प्रणाम जी। हाँ जी, वो उन, उनके साथ जो गजमल कंस थे वो उसको मारे थे, और दो हाथी थे नील और चाडूर उसको मारे थे। फिर अपने नाना को जेल से निकाल के राज तिलक किए थे, और अपने म, पापा मम्मी मतलब माता पिता को अ, उनको भी जेल से निकाले थे, और जरासंध नाना जी को राज तिलक किए थे। ठीक है, और तो ज्योति जी बता दी।
जी, कुबल्या पीड़ नामक हाथी को मारा, बड़ा कुछ आता है इसमें ना। और
और नील और चांडूर वो थे ना उनके अ, जो बहुत बलवान थे, मुष्टि तो
मुष्टिक जी, चाणूर और मुष्टिक उनको मारा।
अच्छा, हाँ जी, हाँ जी,
हाँ जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर। और जैसे ही क्या हुआ, राजसी वस्त्र
प्रणाम। हाँ, जैसे ही राशि वस्त्र अ, निकाल करके दिए नंद बाबा को, तो उनके साथ जो शक्ति थी वो भी चली गई और बिल्कुल वो बच गए, विष्णु रूप में हो गए। वहां से वो द्वारका कहलाए।
बिल- बहुत
वहां से वो, वो शुरू हो गया, 112 वर्ष तक राज किए।
अरे वाह, कल मैं यही सोच रही थी, वैसे ही ये मेरे उसमें आया, राजसी वस्त्र पहनते ही वो चले गए, मतलब ग्वाले के वेश में ही रहे हैं दोनों लीलाओं में, जैसे ही वेश उतारा उसके बाद विष्णुमय हो गए। बहुत सुंदर। हाँ जी।
ज्योति जी ने तो मेरे नेक्स्ट क्वेश्चन का भी जवाब दे दिया है कि विष्णु में कब हुए थे।
अरे वाह, <laughs> वेरी गुड।
हाँ जी,
यही होता है दो ज्योति होने का फायदा।
हाँ बिल्कुल। हाँ जी, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या राधा जी गोपियों और कुमारिकाओं ने विरह किया था, और अगर किया था तो कितने समय तक किया था? क्या राधा जी गोपियों और कुमारिकाओं ने विरह किया था, अगर किया था तो कितने समय तक किया था?
ये प्रतिबिंब की लीला की ही बात हो रही है, पॉइंट टू बी नोटेड। प्रतिबिंब की लीला की ही ये बात हो रही है जी। तो मुझे साथ साथ में हो सके तो लिखते जाइएगा। उग्रसेन जी नाना जी थे, तो थोड़ा सा लिखते जाइएगा यदि कोई टीम की बारी नहीं आई है, क्योंकि नहीं पता लगता सुंदर साथ जी, इतने सारे हैंड रेज होते हैं ना, कई बार नहीं पता लगता, मेरी हेल्प कीजिएगा। हाँ जी, आप नाम लिख के आ चुके हैं सुषमा त्यागी दीदी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी। मैं तो आज YouTube YouTube पे बैठ के मन बहुत बेचैन हो रहा था, जुड़ नहीं पा रही थी, मुश्किल से जुड़ी हूँ।
जागनी टीम। <laughs> अभी निन्यानवे का फेर हुआ और आप आ गए फटाफट, मैंने देखा आपको।
<laughs> ये विरह किया था उन्होंने सौ साल तक,
जी
गोपियों ने और बड़ी गो- सखियों ने, छोटी सखियों ने बड़ी सखियों
जी, तो इनको क्या कहते हैं, इनको स्पेशल नाम भी दिए गए हैं, Ved ऋचाएं और प्रतिबिंब।
ऋचाएं और प्रतिबिंब की जो छोटी गोपी थी, जो हाँ जी, सौ साल तक विरह किया था।
प्रतिबिंब की शक्ति जी। तो सौ साल फिर किया। हाँ जी, तो राधिका जी ने भी सेम ही किया कि थोड़ा कम ज्यादा कर लिया था?
नहीं, सेम ही किया, उनको पता ही नहीं था कि उनके अंदर रास बिहारी जी की शक्ति आ चुकी है।
वेरी गुड, बहुत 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 सुंदर, जागनी टीम अति सुंदर जी।
हाँ जी, नेक्स्ट है, इस ब्रह्मांड की शुरुआत कहाँ से हुई थी? इस ब्रह्मांड यानी ये जो ब्रह्मांड है उसके शुरुआत कहाँ से हुई थी?
ये ब्रह्मांड जो अभी है ये कब बना था, कब हुई? अरे वाह, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। अंजू गिलोत्रा जी चितवन टीम से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। प्रतिबिंब की लीला से इस ब्रह्मांड की शुरुआत हुई।
प्रतिबिंब की लीला से ही ये नया ब्रह्मांड बन चुका था, तब से महाप्रलय हुई नहीं है, एक ही प्रलय हुई थी। अति सुंदर, प्रणाम जी। मतलब इसका ये बना, अभी अभी सुन के ये दिल में आया कि जब से हम इस खेल में आए हैं महाप्रलय हुई ही नहीं है।
प्रणाम।
इसका मतलब एक भी बार नहीं हुई है तब से महाप्रलय। क्या हुई है बीच में एक बार महाप्रलय? नहीं हुई ना, कभी भी नहीं हुई जब से हम आए हैं। क्या हिकमत, क्या कारीगरी की है, एक बार छोटी सी प्रलय करके ले गए बस। वेरी गुड, अति सुंदर।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ved ऋचाएँ की सुरता क्या अभी भी यही है?
Ved ऋचाओं की सुरता क्या चली गई या अभी भी यही है? तो जिन टीम की बारी ना आई हो कृपया मुझे गाइड कीजिएगा, मैं अभी से क्षमा चाहती हूँ। प्रतिभा जी सिंगार से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी। नहीं है।
कहाँ है फिर?
वो अव्याकृत के स्थूल के शुद्ध कारण में है।
अव्याकृत के स्थूल के शुद्ध कारण में। इससे ये पूछ रही हूँ मैं, अंजलि गोयल जी आपके पास आ रही हूँ, आनंद टीम से अंजलि गोयल जी, तो कहाँ है Ved?
प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
प्रणाम जी। वो अव्याकृत के महाकारण के शुद्ध कारण में अखंड।
अरे वाह, बिल्कुल सही, वहां वापस जा चुके हैं, बिल्कुल सही। प्रतिभा जी ने भी सही उत्तर बताया, उसको अच्छे से एक्सप्लेन करके अंजलि जी ने परफेक्ट आनंद टीम। हाँ जी।
नेक्स्ट है, ब्रह्म सृष्टि की सुरताएं प्रतिबिंब की रास खेलकर कहाँ चली गई? ब्रह्म सृष्टि की सुरताएं प्रतिबिंब की रास खेलकर कहाँ चली गई?
ब्रह्म सृष्टि की सुरताएं प्रतिबिंब की रास खेलकर कहाँ चली गई? बड़ा सुंदर प्रश्न बनाया, बड़ा सुंदर घुमाया। नीलम मिड्डा दीदी प्रेम टीम से, प्रणाम जी।
ब्रह्म सृष्टि की सुरताएं तो आई नहीं प्रतिबिंब लीला में।
बिल्कुल सही।
प्रणाम जी, प्रणाम।
<laughs> प्रणाम जी, बिल्कुल सही, अति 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 सुंदर, वेरी गुड जी।
हाँ जी दीदी, और प्रश्न लेने कि
सारे सुंदर साथ तो तैयार बैठे हैं, ले लीजिए, आज फाइनल रिवीजन है, ले लीजिए। और
ठीक है, हाँ जी। नेक्स्ट है, कुमारिकाओं को क्या लगा कि उन्होंने पहले भी रास खेली है? कुमारिकाओं को क्यों लगा कि उन्होंने पहले भी रास खेली है?
कुमारिकाओं को क्यों ऐसा लगा कि उन्होंने पहले भी रास ऐसा कुछ देखा हुआ है, कुछ खेली हुई है? तो हाँ जी, आ, अनीता त्यागी दीदी इश्क से, प्रणाम जी।
प्रेम प्रणाम, प्रेम प्रणाम दीदी। कुमारिका सखियों को इसलिए लगा क्योंकि उनके जीव ब्रज में सुसुप्ति अवस्था में थे, तो उन्हीं के जीवों ने सभी को रास खेलने जाते हुए देखा था, सभी सुरताओं तन छोड़कर जाते हुए।
जी वो तो देखा था, पर उनको ऐसा क्यों लगा कि हमने देखी?
क्यों? हाँ, उनको ऐसा लगा क्योंकि अभी अभी हम कहीं से आए, कहीं गए थे और कहीं आए हैं, क्योंकि उन्हीं के जीवों को, उन्हीं के जीवों ने देखा था और उनके जीव अखंड नहीं हुए थे, उनके जीव ब्रज में ही थे।
हाँ, उनके जीव ब्रज में अखंड हो गए थे। तो रास का भी, अगर रास का प्रतिबिंब नीचे तक पड़ सकता है तो क्या ब्रज में भी तो थोड़ा थोड़ा तो उनको आभास ही होगा कि ऐसा कुछ चल तो रहा है वहां पे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, तो फिर वहीं पर पड़ हाँ जी, हाँ जी।
बहुत बहुत सुंदर, सबसे अनुभवी यही है ईश्वरी सृष्टि, बिल्कुल सही लिखा आपने वसंत भाई जी। और वाणी में चौपाई आती है हमारे लिए, इश्क पहले अनुभवी, तो आपने पहले इश्क को अनुभव कर रखा है तो अब करना क्या मुश्किल है। बहुत सुंदर जी। आ, एक सुंदर साजी, किसी को लोअर हैंड्स करने आते हैं तो मेरी सहयोगिता निभा सकते हैं तो बताइएगा। किसी को लोअर हैंड्स करने आते हो हर प्रश्न के बाद हैंड रेज कीजिए, को होस्ट उनको बना दूंगी, वो सहयोगिता निभा सकते हैं जी, जो अपनी टीम में ये करते हो जी। अंजू गिलोत्रा जी, मैं आपको बना रही हूँ, आप हर प्रश्न का उत्तर होने के बाद आप लोअर हैंड्स की सेवा कीजिएगा। प्रणाम जी, थैंक यू जी। हाँ जी,
नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री Krishna जी कितने वर्षों बाद विष्णुमय रूप धारण किया था? प्रतिबिंब लीला जब राज करी थी, प्रतिबिंब लीला में ही बताना है, श्री Krishna जी कितने वर्षों बाद विष्णुमय रूप धारण करते हैं?
जी। नीना दीदी इश्क टीम से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। अगर हम प्रतिबिंब <clears throat> लीला की बात करते हैं तो ग्यारह दिन बाद, अगर पूरा करते हैं तो ग्यारह साल और सिक्सटी थ्री डेज।
बिल्कुल,
अगर
अरे वाह,
प्रतिबिंब लीला की पूछा था वो थोड़ा
प्रतिबिंब
पूरा काउंटिंग कर लिया उन्होंने तो, वेरी
सा।
अगर प्रतिबिंब की करें तो ग्यारह दिन बाद।
गुड,
बिल्कुल,
प्रणाम।
बहुत बहुत सुंदर, अति सुंदर, वेरी डीप ऑब्जर्वेशंस, बहुत सुंदर।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिधा लीला में कितने विष्णु जी हैं? त्रिधा लीला में कितने विष्णु जी हैं?
अरे वाह, ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, ये सोचने वाली बात है थोड़ी सी। हैंड रेज तो कर लो, कोई बात नहीं, सोचना पड़ेगा साथ में। कितने विष्णु जी हैं, विष्णु जी। दीक्षा दीदी बड़ी सुंदर अब निभा रहे हो आप सहयोगिता, बैठे भी जोड़े में हुए हो, उत्तर भी जोड़े जैसा ही हो रहा है ये, बिल्कुल बहुत सुंदर। और आपके प्रेम के लिए जमुना दास भैया बहुत बहुत थैंक यू जो आप कल देकर गए हैं। प्रणाम जी। हाँ जी, तो मैं चल रही हूँ जोशना बेन चितवन टीम से, प्रणाम जी।
प्रणाम जी। के दो विष्णु है। दो।
अच्छा, कैसे बे, बे विष्णु कैसे हुए?
एक रास में गए थे ना जो साहस में Rajji ना અને એક નુરી તન में।
तो वो, वो किया गया जो रास में गया था वो कहाँ चला गया?
रास में गया पाछा तो परमधाम चले गया, પછી नूरी तन में आया।
तो विष्णु जी परम धाम जा सकते हैं?
अक्षरधाम में है।
<laughs> हाँ जी, वही अखंड हो गए, बिल्कुल सही। जो प्रश्न उन्होंने पूछा है वो बिल्कुल परफेक्टली आंसर्ड, 100%। दो विष्णु जी हैं। अब एक सुंदर साथ एक्सप्लेन करेंगे कि ये दो विष्णु जी कैसे हैं। वृंदा दीदी प्रणाम जी, ईमान टीम से।
हजुर प्रणाम जी प्रणाम। एक, एक विष्णु तो जहाँ महारास हो गया तब वो विष्णु का जीव तो अखंड हो गया, फिर यहाँ नया विष्णु ने रूप धारण कर लिया।
जी। अरे वाह, और तब से चल रहे हैं, राइट?
तब, तब से। हजुर प्रणाम जी प्रणाम।
हाँ, अति सुंदर, प्रणाम जी, बहुत सुंदर होता है, वेरी गुड।
हाँ वृंदा जी, एक ये बताना था, क्या वो रास में थे कि और कहीं भी थे या रास में ही थे?
<laughs> ये बहुत बहुत सुंदर जी, बहुत सुंदर। तो जो विष्णु जी अखंड हुए, क्या वो रास में गए थे? कहाँ से अखंड हुए, कहाँ अखंड हुए? वेरी गुड, ब्यूटीफुल। तो हमारी ईमान, ईमान से शीतल जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। प्रश्न क्या था?
ये जो विष्णु जी की बात हो रही है, क्या वो महारास में ही थे ना? कंफर्म करना है उसको।
नहीं, वो, अ, कारण में थे, सबलिक के कारण में अखंड हुए थे।
बिल्कुल सही, अति सुंदर
जी विष्णु जी तो दीदी एक ही थे, लेकिन, अ, अन्य जीव को उसकी कला देकर, अ, उन्होंने उसके जैसा बना दिया।
जी, बिल्कुल सही, परफेक्ट। तो विष्णु जी तो वही रहते हैं, वो हर बार दो जीवों को अपने जैसा बनाया उन्होंने, तो उसको ही बोला जाएगा दो विष्णु जी। बिल्कुल सही, प्रणाम जी, बिल्कुल आपने परफेक्ट कहा। विष्णु जी तो एक ही थे, पर हर बार किसी को अपने सदृश बना लेते हैं। Very deep studies are going on जी।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री Krishna जी के तन में रास बिहारी जी का आवेश कहाँ से आया था? प्रतिबिंब की लीला में श्री Krishna जी के तन में रास बिहारी जी का आवेश कहाँ से आया था?
कहाँ से आया था? योग माया में से आया था, तो कहाँ से आया था? मैं जागनी टीम पे फोकस कर रही हूँ इस समय। देखिए आपके कितने हाथ खड़े हैं, जागनी टीम से ध्यान दीजिएगा जी। मैं आ रही हूँ रमेश भाई जी, प्रणाम जी। रास बिहारी जी का आवेश कहाँ से आया था रमेश भाई जी?
रास बिहारी जी का आवेश,
कहाँ पे है रास बिहारी जी का स्थान, कहाँ पे है? हाँ,
रास बिहारी जी की शक्ति तो ग्यारह दिन की लीला में समा गई थी राधा जी में।
हाँ, वो कहाँ से आया था? योग माया में कहाँ रहते हैं रास बिहारी जी?
योग माया में उनका स्थान, जी जी कोई बात नहीं, बहुत सुंदर आपने बताया, ग्यारह दिन और आगे भी उनकी ही शक्ति थी। तो इसके लिए मैं जा रही हूँ राधिका बेटा आपके पास आ रही हूँ। प्रणाम जी।
हाँ जी माता जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
सबलिक महाकारण से आया था।
रास बिहारी जी का आवेश सबलिक के महाकारण से आया था, बिल्कुल सही। जहां पर क्या अखंड है, महारास अखंड है। वेरी गुड बेटा, अति सुंदर सहयोगिता जागनी टीम की रही, वेरी गुड जी।
नेक्स्ट है, प्रतिबिंब रास, प्रतिबिंब की रास क्यों हुई, उनका कारण बताएं। प्रतिबिंब की रास क्यों हुई, कारण बताएं।
प्रतिबिंब की रास हुई ही क्यों, उसका कारण बताना है। अब मैं जो सुंदर साथ ने आज तक नहीं बोला हुआ उन पे भी फोकस कर रही हूँ, चाहे वो किसी भी टीम के हों, जिन्होंने बोला ही नहीं है आज तक वो बोलें। आपकी टीम में भी नए सुंदर साथ अवश्य बोलें, ये चाहिए। हाँ जी, पूनम गुप्ता जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। प्रतिबिंब की रास, एक तो ईश्वर सृष्टि जो कुमारिका सखियां थी उन्होंने व्रत किए हुए थे, उन्होंने अभी वो रास की लीला नहीं की थी, वो करनी थी। और एक उन्होंने Ved रचाओ ने, जो रास बिहारी जी ने उनको कहा था ज्ञान तो बहुत ले लिया है, अब आप रास की लीला भी करके देखो, तो इसलिए फिर रास लीला हुई थी।
हाँ जी, और दुनिया के लिए क्यों हुई थी, दुनिया को भी कुछ बताना।
दुनिया को, हाँ, क्योंकि वो प्रतिबिंब रास तो वहां पर हो चुकी थी, केवल ब्रह्म में हो चुकी थी, और दुनिया को भी दिखाना था कि ऐसी रास हुई थी, इसीलिए वो प्रतिबिंब की रास हुई थी।
हाँ जी,
जो अब तक सभी दुनिया वालों को पता है, वो महारास का नहीं पता, लेकिन रास का सबको पता है।
अरे वाह, बिल्कुल सही, अति अति सुंदर हमारी सिंगार टीम से जी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है सुंदर साथ जी, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा इसे। हमें आठों पहर मायावी विकारों से कौन बचाता है? इसमें ऑप्शन भी है धनी जी का जोश, अक्षर ब्रह्म का आवेश या जिब्रिल। ध्यान से सुनना है सुंदर साथ जी कि हमें आठों पहर मायावी विकारों से कौन बचाता है? धनी जी का जोश, अक्षर ब्रह्म का आवेश या जिब्रिल।
<laughs> बहुत सुंदर, अति सुंदर प्रश्न। और इसके लिए हम चल रहे हैं रहनी से सुनीता सिंगल दीदी। प्रणाम जी।
तो प्रणाम जी दीदी, तीनों एक ही है दीदी।
<laughs>
Rajji का जो जोश है वो अक्षर ब्रह्म का आवेश है और उन्हीं को जिब्रील भी बोलते हैं, जिब्रील फरिश्ता।
बिल्कुल सही, तो तीनों ही बचाते हैं, तीनों एक ही हैं, एक के तीन नाम। अति सुंदर, वेरी गुड, बहुत सुंदर।
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या श्री Krishna जी जो प्रतिबिंब की रास लीला में रासलीला में थे, उस वो क्या अखंड रास और अखंड ब्रज की ही शक्तियां थी उनमें? क्या श्री Krishna जो प्रतिबिंब की रास में लीला की थी वो क्या उनमें अखंड रास और अखंड ब्रज की शक्तियां थी?
सही से बताना है सुंदर साथ जी, देख लो किन की शक्तियां थी, ध्यान से सोच के बताइएगा। हाँ जी, मैं जानती हूँ कि मैं दोबारा जा रही हूँ आपके पास, पर मैं चाहती हूँ आप बहुत अच्छे से बोलते हैं, आप बोला कीजिए। फाल्गुनी शाह दीदी प्रणाम जी।
प्रणाम जी। क्वेश्चन फिर से बताइए।
क्या श्री Krishna जी जो प्रतिबिंब की रास लीला में थे उनमें अखंड रास और अखंड ब्रज की ही शक्तियां थी?
अक- नहीं, उसमें अखंड रास और अखंड रस की शक्तियां नहीं थी प्रतिबिंब में।
अच्छा, किसकी थी?
वो तो विष्णु की शक्ति थी प्रतिबिंब में।
प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की लीला ध्यान से सोचिए कौन सी थी, कौन सी प्रतिबिंब की लीला होती है ये बताओ। कृष्ण त्रिधा लीला में दूसरी वाली के तीसरी वाली? तीन।
दूसरी वाली, दूसरी वाली, दूसरी वाली में शक्ति थी, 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 शक्ति
हाँ, तो दूसरी वाली में शक्ति किस, किसकी थी, किसकी थी? वेरी गुड।
दूसरी वाली में राज्य की शक्ति थी।
नहीं, रास की थी कि ब्रज की? Rajji की तो थी नहीं उसमें, पहली वाली में Rajji की थी, दूसरी में, एक मिनट, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बिल्कुल सही बताया आपने, and be proud of yourself, very good. पहली बार सीखते हुए सुंदर साथ हैंड रेज करके अति सुंदर बता रहे हैं, इनका साथ निभाएँगे हमारे किरण खुराना दीदी सेवा से। प्रणाम जी।
तो उनके अंदर रास बिहारी जी की शक्ति थी जो वो अखंड रास से ही आई थी।
हाँ जी, अखंड ब्रज की शक्ति नहीं आई थी, बिल्कुल सही, अति सुंदर, ब्यूटीफुल सहयोगिता। प्रणाम जी।
प्रणाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाँ जी, एक दो क्वेश्चन ही रह गए हैं सुंदर साथ जी। श्री Krishna जी की दूसरी लीला में कितनी शक्तियां थी? टोटल कितनी शक्तियां थी? छत्तीस हजार, छत्तीस हजार एक या छत्तीस हजार दो या बारह हजार थी?
टोटल सारा मिला के बताना है। प्रतिबिंब लीला में, प्रतिबिंब की जो हुई है दूसरी लीला, उसमें टोटल कितनी शक्तियां दी, चाहे आवेश हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे आत्म हो, सुरता हो, कोई भी है, वो कितनी शक्तियां थी। क्योंकि हाँ जी, आगे नहीं बोलूँगी अभी, सारे हिंट निकल जाते हैं फिर जी। <laughs> हाँ जी, अरे वाह, नेहा जी ब्रह्म ज्ञान से प्रणाम जी।
हाँ जी, छत्तीस हजार चार।
कैसे?
बारह हजार ब्रह्म सृष्टिया, एक श्यामा जी, फिर ईश्वरी सृष्टिया चौबीस हजार, और Rajji का आवेश और जोश।
जी, Rajji का आवेश और जोश आया था?
हाँ।
राज, Rajji तो आए ही नहीं प्रतिबिंब की लीला में।
सॉरी, हाँ, र- सिर्फ Rajji का जो
Rajji का जोश आया था? किसका आवेश आया था? सोचिए, प्रतिबिंब की लीला में किसका आवेश आया था?
अक्षर का, अक्षर ब्रह्म का।
अच्छा ये बताइए, प्रतिबिंब की लीला किसको कहते हैं?
जो काल माया ने वृंदावन में बांसुरी बजाई तब शुरू हुई वो उससे।
बिल्कुल सही। तो वो कहाँ से आया था जिसने एक्चुअली उधर?
हाँ, सॉरी, वो रास बिहारी का आवेश आया था।
बिल्कुल सही, रास बिहारी जी का आवेश। तो कितनी शक्तियां हुई? बारह हजार तो हो गई Ved ऋचाएं, है ना? चौबीस हजार कौन सी हो गई?
हाँ,
वो जो ईश्वरी सृष्टि के लिए जीव जीवों रूप सुरताएं उतरी, वो हो गई छत्तीस हजार।
ईश्वरी सृष्टि।
एक हो गई राधिका जी के अंदर Ved ऋचा, है ना? तो हो गई छत्तीस हजार एक, और एक रास बिहारी जी के अंदर आवेश हो गया उनका, है ना?
हाँ,
तो कितने हो गए? छत्तीस हजार दो, ठीक है ना?
पच्चीस हजार।
बस जोश आवेश माइनस कर दीजिए Rajji का, और छत्तीस हजार चार में से वो टू बस माइनस कर दीजिए, कोई बात नहीं, कुछ एक्स्ट्रा ही बताया, कमी थोड़ी की है। बहुत सुंदर। <laughs> प्रणाम जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर, वेरी गुड।
प्रणाम जी।
नए सुंदर साथ जरूर जरूर बोला करें। हाँ जी
हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री Krishna जी की दूसरी लीला में क्या पूरे ब्रिजवासियों ने रास खेली? श्री Krishna जी की दूसरी लीला में क्या पूरे ब्रिजवासियों ने रास खेली?
जी, लास्ट क्वेश्चन शायद है, हैंड काउंट हो रहे हैं सुंदर साथ जी, ध्यान रखना, काउंट हो रहे हैं। लास्ट पे नहीं पीछे रह जाना अब, क्योंकि फिर ठंडे पड़ते गए, नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी ऐसे, है ना? तो मैं जा रही हूँ सुषमा जी ब्रह्म ज्ञान। प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी।
प्रणाम
सबने नहीं खेली, खा, खाली जो बारह हजार Ved ऋचाएं थी और चौबीस हजार ईश्वरी सृष्टि के जीवों की सुरताएं और राधा Krishna जी।
जी,
सब तो जा ही नहीं सकते थे सब तो।
बिल्कुल सही। हाँ जी, बहुत सुंदर, अति सुंदर। वीना आंटी, आप आप ये बताइए कि क्या इन्होंने सही बताया सुषमा जी ने? प्रणाम जी वीना आंटी।
प्रणाम जी। इन्होंने सही बताया, ब्रज लीला वालों ने रास नहीं खेले, खाली ए, Ved ऋचाओं ने और ए, कुमार का सखियों, ईश्वर सृष्टि की सुरताओं ने, काल माया में जो जीव लिए थे उन्होंने ही खेली।
जी। हाँ जी, तो ईश्वरी सृष्टि की सुरताएं थी वो?
नहीं, वो ईश्वर सृष्टि की नहीं थी, वो तो ईश्वर सृष्टि तो सतस्वरूप में चली गई थी उनकी सुरताएं।
हाँ, कौन?
वेरी गुड।
कुमार का सख, कुमार का सखियों का जो जीव था ना, उनकी सुरताएं थी।
अरे वाह, क्या बात है सुंदर साथ जी।
हम्म, सबली।
एक एक सुंदर साथ के दिल हृदय पटल पे छप चुकी हैं ये सारी। अक्षर ब्रह्म ने अपने हृदय में अखंड किया है और आज हर सुंदर साथ के हृदय में श्री कृष्ण त्रिधा लीला जो अखंड हुई है ना, ये लीला भी धनी की बहुत सुंदर, very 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 beautiful. Congratulation सुंदर साथ जी, आप सभी को जो इतनी मेहनत आपने की है। बहुत मेहरबान पिया जी, आपको जरूर बहुत आनंद आ रहा होगा। प्रणाम जी, प्रणाम जी।
दीदी हाँ, एक स्क्रीन शेयर है वो कर देती हूँ।
हाँ जी, जी जी, एक और है जी।
हाँ जी
लास्ट हैंड रेज करना है सुंदर साथ जी, पक्का करना है, ठीक है।
सुंदर साथ जी, ये स्क्रीन आ रही है दीदी?
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल आ रही है।
हाँ जी, ये है, बताइए ये कौन से, ये जो चित्र है ये कौन से, क्या प्रसंग से है, मतलब क्या दर्शा रहा है ये आपको?
ये तो बहुत अच्छा है, ये तो अभी अभी हमने किया है सुंदर साथ जी। कृष्ण त्रिधा लीला, श्री कृष्ण त्रिधा लीला तो एक साल पहले हुई थी, ये तो अभी किया है सुंदर साथ जी हमने। वाओ, बहुत सुंदर, ब्यूटीफुल। और जिन सुंदर साथ के पास मैं नहीं आई हूँ, आई एम सो सॉरी सुंदर साथ जी, जितना बेस्ट पॉसिबल हो सकता है कोशिश कर रही हूँ। हाँ जी, सुषमा धामी जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी। आनंद
ये एक तो ये उद्धव जी जो पहली चित्र है, उद्धव जी जो प्रेम पाती लाए हैं वो उनको सुना रहे हैं, और जो नीचे सखियां जो विरह में बैठी हैं वो उनकी बात नहीं सुन रही है, वो अपने प्रेम ज्ञान कर अपना प्रेम रखो अपने पास, हमारे पास प्रेम बहुत है।
जी, बिल्कुल। अरे वाह, बहुत सुंदर सुषमा जी। ये कु-, किस किताब में, किस ग्रंथ में हमने पढ़ा था अभी हमारे धनी जी के?
रास ग्रंथ।
नहीं, हमने अभी किया है अभी। ये बिल्कुल सही उत्तर है आपका, वो हो चुका है, बिल्कुल सही उत्तर है, बहुत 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 सुंदर जी। तो इसका मतलब है एक सुंदर साथ और की बारी आनी चाहिए इसमें। धनी ये कह रहे हैं एक सुंदर साथ को और मौका मिलना चाहिए, तो वो सुंदर साथ हैं जिनकी टर्न ना आई हो। सुंदर साथ जी प्लीज मुझे बताइएगा, हैंड रेज किए हुए हैं पर टर्न ना आई हो, क्योंकि मेरे दिल को खुद अच्छा नहीं लगता। हाँ जी, जिनकी नहीं बारी आई मुझे बताइएगा। रानी दीदी यमुना नगर से प्रणाम जी, आई थी आप?
खटरो प्रणाम दीदी जी, खटरोती में से।
हाँ जी। अरे वाह, कांता बेन बताइए क्या ये सही कह रहे हैं?
कांताबेन, सॉरी सॉरी कांताबेन, आप बताइए क्या ये सही कह रहे हैं?
खटरुती ग्रंथ है।
मुझे मिल ही नहीं रहा जी। कांताबेन प्रणाम जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी, सही है।
हाँ जी, बिल्कुल सही है, अति सुंदर। ये श्री खटरुती में जो हमने Ved ऋचाओं का विरहा जो हमने सीखा था उसमें से ही ये कहा गया है। उद्धव जी का प्रसंग उसमें आया बहुत अच्छे से, और भी आया, रास में भी आया होगा, प्रकाश में आया था, श्री प्रकाश हिंदुस्तानी में, कि ऐसा कहती हैं सखियां।
हाँ जी,
बहुत सुंदर।
बस एक लास्ट प्रश्न है, इसी का ही चित्र है, वो भी बताइएगा। हाँ जी, ये बताइएगा कौन सा प्रसंग सुंदर सा जी।
ये कौन सा प्रसंग लगता है? देखा देखा सा लगता है, कौन सा प्रसंग लगता है? वेरी गुड जी। ये जा रहे हैं हम वर्षा जी, प्रणाम जी।
प्रणाम जी दीदी। दीदी ये कुरुक्षेत्र में जब Gita का ज्ञान दिया था श्री Krishna जी ने अर्जुन को और अपना विराट स्वरूप दिखाया था, ये वो प्रसंग है।
जी वैसा भी, बिल्कुल वैसा भी लग रहा है। अगर हम किसी, किसी और सुंदर साथ के पास भी मैं जा रही हूँ, ये रहनी में बिल्कुल सही आपने बताया, ये श्री Krishna त्रिधा लीला जी से रिलेटेड क्या हो सकता है इसमें, अगर ये वैसी पिक्चर हो, श्री कृष्ण त्रिधा लीला से रिलेटेड क्या हो सकता है? मैंने हैंड्स एक बार डाउन किए हैं जी। कृष्ण त्रिधा लीला से रिलेटेड, ईमान टीम को बहुत बधाई, हैंड सबसे पहले रेज हुए आपके इसमें। जयश्री बेन अटारा, प्रणाम जी। टीम का नाम नहीं लिखा हुआ, प्रणाम जी।
प्रणाम जी।
हाँ प्रणाम जी।
प्रणाम जी। ये जब ये प्रतिबिंब में, प्रतिबिंबित लीला में जब Krishna जी अ, अर्जुन को संदेश दे रहे हैं,
श्री कृष्ण त्रिधा लीला में से ये क्या है?
प्रतिबिंबित ये विष्णु जी है जो Krishna को दे, अ, अर्जुन को दे रहे हैं प्रतिबिंबित लीला में विष्णु जी जो Krishna बने हैं,
हाँ जी, बहुत, हाँ जी
जो Krishna बने हैं प्रतिबिंबित लीला में।
जी, बहुत सुंदर। इसमें एक और सुंदर साथ के पास मैं जाना चाहूंगी, ये क्या दर्शाने की कोशिश की हुई है त्रिधा लीला से रिलेटेड, क्या दर्शाने की कोशिश की है? लास्ट प्रश्न है ये सुंदर साथ जी। जी, क्या दर्शाने का प्रयास यहाँ किया गया है? हाँ जी, 35 हैंड्स इस पे रेज्ड हो चुके हैं। मैं कोशिश कर रही हूँ किसी नए सुंदर साथ जी को ढूंढा जाए जिन्होंने अभी तक उत्तर नहीं दिया है, तो मैं जा रही हूँ दीक्षा शर्मा जी के पास। प्रणाम जी।
प्रणाम
प्रणाम जी, प्रेम प्रणाम जी।
जी।
या तो ये उनको दर्शन दे रहे हैं वसुदेव को और देवकी को, चार भुजा वाले Krishna जी।
नहीं, ये वसुदेव जी इतने तीर गए थे, थोड़ी बैठे
या, या जो है ये, ये Krishna जी के अंदर जो है प्रवेश करके ये विष्णु की लीला है प्रतिबिंब लीला में। ये।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल सही, विष्णुमय हो गए हैं ना सुंदर साथ जी। ये दिखाने की कोशिश की हुई है कि श्री Krishna जी विष्णुमय हो गए, तीसरी लीला शुरू हो गई, इस प्रकार का यहाँ दर्शाने की कोशिश की गई। अति सुंदर। हाँ जी
हाँ जी दीदी, मेरे प्रश्न हो गए
जी, बहुत सुंदर, बहुत।
और
हाँ जी, आप बोलिए श्री।
हाँ जी, सॉरी सुंदर साथ जी, आपको थोड़ी तकलीफ हुई वो लास्ट वाले पिक्चर्स में।
नहीं, बहुत सुंदर रहा, बहुत बहुत प्यारा रिवीजन कराया दोनों सखियों ने। This was the final revision. Monday वाले दिन हम सभी आनंद लेंगे, बैठ के रिलैक्स हो जाएँगे बिल्कुल, और ट्यूसडे से शुरू करेंगे। आज या कल में एक और पोस्ट, एक और इनवाइट सहयोगिता का पोस्ट किया जाएगा। आप सभी सुंदर साथ को पिछली पोस्ट की तरह ही 217 शेयर्स तक मैंने देखे हैं सुंदर साथ जी। हर एक को अपनी वॉल पे भी पोस्ट करना है, जिस जिस व्हाट्सएप ग्रुप में आप हैं, जिस जिस फेसबुक ग्रुप पे आप हैं, अपनी स्टोरी पे, अपने स्टेटस पे उसको लगाना है। पता नहीं कौन सी रूह, क्योंकि मेरा दिल ये कहता है इस विषय पे टूटे हैं तो इस विषय पे ही जुड़ेगा पूरा समाज, तो हम अपनी भूमिका निभाने में पीछे ना रहें, सब जोड़ने वालों में आगे आए। जरूर शेयर कीजिएगा। प्रणाम जी। मंडे सभी सुंदर साथ अपने अनुभव भी शेयर करेंगे और भी होगा। अभी एक बात मैं आपसे करना चाहती हूँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसके पहले कि सुंदर साथ जी चले जाएँ। हम कहते हैं जीवों की सुरता आई, तो ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि वहाँ पर वो जीव है ही नहीं, वो जीव सुरता ही बन चुके हैं। तो राइट वर्ड्स और राइट फ्रेज इज सुरता रूप में ही वो जीव आए, जीवों की सुरता नहीं आई, जीव वहीं नहीं रह गए। सुंदर साथ जी, आपने देखा ईश्वरी सृष्टि सुरता रूप हो चुकी है, तो ईश्वरी सृष्टि की सुरता पूरी की पूरी यहीं आ जाती है, वो आधी वहाँ नहीं रह जाती कि थोड़ी ईश्वरी सृष्टि वहाँ पड़ी है, उसकी सुरता इधर आ गई, उसके मूलतन नहीं है वहाँ पे। जबकि ये जो ईश्वरी सृष्टि के जीव सबलिक ब्रह्म के कारण में अखंड हुए हैं, वहाँ केवल नूरीतन लीला करता रह जाता है और पूरी की पूरी सुरता निचुड़ के इधर आ जाती है उनकी, यानी उनमें कोई जीव नहीं है उस टाइम। और वहाँ पे वहां पे चाहिए भी नहीं होता है जीव लीला करने के लिए। हम सबको पता है उसके बिना भी अखंड ब्रज की लीला बहुत सुंदरता से चल सकती है। उनको भेजा गया इधर, तो जीवों की सुरता प्रयोग ना करके, जीवों की सुरता होता है जीव वहीं बैठे हुए हैं जैसे हम बैठे हैं परम धाम में और हमारी सुरता आ गई है, है ना। तो वहां नूरी तन बैठा है पर जीव वहां है ही नहीं, अब वो सुरता रूप ही धारण कर चुका है और वो सुरता इधर आ गई है। तो जीवों की सुरता ना बोल के जीव सुरता रूप में इधर आए, ये बोलना ज्यादा सटीक रहेगा। और आज प्रभा जी ने जो उत्तर दिया वो बिल्कुल परफेक्टली सटीक ही दिया, उनके मुख से Rajji ने निकलवाया ही वही कि जीव सुरता रूप में इधर आ गए, जीवों की सुरता नहीं। सारी पीडीएफ्स में भी इसको सही किया जाएगा, स्पेशली इसीलिए श्री कृष्ण त्रिधा लीला की रिवीजन में ही बताया, बीतक साहब में नहीं, क्योंकि जो सुंदर साथ इसकी प्लेलिस्ट देखेंगे उनको ये आंसर इसी में मिल जाए। प्रणाम जी, प्रणाम जी, आप सबके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम जी। अति सुंदर। हाँ जी, हाँ जी, किरण दीदी आप कुछ कह रहे हैं? प्रणाम जी।
हाँ प्रणाम जी दीदी। अनिल जी को कुछ कहना है, वो कब से मुझे बोल रहे हैं मुझे दीदी से बात करनी है, दीदी से मुझे बात करवा ले। वो आपसे कुछ बात करना चाहते हैं, मैं फोन उल्टा करके दे देती हूँ।
बिल्कुल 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 भाई, आज्ञा दीजिए भाई।
प्रणाम जी दीदी, प्रणाम जी सुंदरसाथ जी।
प्रणाम जी।
दीदी एक क्वेश्चन मन में आया था कि जब प्रतिबिंब लीला स्टार्ट हुई हमारी ग्यारह दिन की, तो उसमें अघासुर बगासुर पुतना ये कुछ भी नहीं है, तो है तो कैसे है, नहीं है तो ब्रह्मांड को कैसे पता चला?
जी जी। नहीं, अघासुर बघासुर का तो वो नाश कर चुके हैं ना पहले ही भैया, वो कहाँ से आएंगे अभी?
जी, वो तो अखंड हो गए हैं,
हम्म।
वो तो लीला अखंड हो गई, तो दुनिया को कैसे पता चला कि ये प्रतिबिंब लीला में तो आया ही नहीं?
नहीं, उनका तो दुनिया के सामने ही तो मारा था उनको, अघासुर बघासुर को।
पर वो, वो ब्रह्मांड तो अखंड हो गया ना, ये तो दूसरा ब्रह्मांड बना ना।
तो पर दुनिया को तो पता ही नहीं कि दूसरा बना है, दुनिया के लिए तो वैसी की वैसी मेमोरी दे दी गई है ना उनको। जैसे वो बछड़े बछड़े दोबारा बनाए थे ना, बछड़े ब्रह्मा जी, वो सारा उन्होंने दोबारा बनाया था ना भाई।
जी। जी।
तो वो मेमोरी उनकी ब्रेन वॉश कर दिया जाता है उनका। वैसे उनको गोप को थोड़ी पता है, वो कल भी काम पे गए थे, आज फिर ग्वाले अपना चराने जाएंगे गैया, उनको तो लगेगा कि गैया हम कल भी चराने गए थे आज भी जा रहे हैं। वो ये थोड़ी भूल गए कि हम ग्वाले हैं, हम आज ऑफिस थोड़ी चले जाएंगे, हम गैया ही चराने जाएंगे।
जी।
उतनी मेमोरी उनको दी गई है।
अच्छा।
जी जी जी।
इतना याद उनको करा रखा गया है कि इतना याद तो उनको रहेगा। उनको अखंड रास के बारे में नहीं पता लगा कुछ भी, पर इस दुनिया के बारे में तो उनको याद है जितना याद रखवाना है धनी जी ने, है ना।
जी जी प्रणाम जी।
प्रणाम जी, प्रणाम जी।
और और एक और प्रश्न था
एक और, एक और।
<laughs>
कि जैसे अ, मथुरा से Krishna को बुलाने के लिए अक्रूर जी आते हैं, तो अभी हमने जो अ, जो खटरुति की उसमें अक्रूर का पार्ट किसने बजाया?
एक्चुअली जब पढ़ के देखा ना स्वामी जी ने, शुरू में तो लिखा हुआ था कि बालबाई जी और बिहारी जी को दो पार्ट्स दिए गए हैं, है ना। तो उन्होंने एक को तो अक्रूर बोला था और दूसरों को उन्होंने बोला था उद्धव जी।
जी।
तो मैंने देखा, पर बीच बीच में कहीं कहीं चेंज भी हो जाता है, थोड़ा थोड़ा सा मिक्स भी हो जाता है।
उद्धव जी।
कभी बालबाई जी को वो बोल देते हैं, कभी उनको वो बोल देते हैं।
जी।
तो उद्धव जी को ज्यादा बोला गया है, अक्रूर जी का कम आया, क्योंकि वो तो ले गए थे।
जी।
उन्होंने कहा कि इतना बुरा तो बिहारी जी ने मेरे साथ नहीं किया जितना बालबाई जी आपने कर दिया मेरे साथ,
जी बिल्कुल बिल्कुल जी।
है ना। तो इतना बुरा तो अक्रूर ने नहीं किया था, बिहारी जी ने नहीं किया था, जितना उद्धव तुमने कर दिया आके। तो बिहारी जी को अक्रूर जी उस प्रसंग में कहा गया था और इनको बालबाई जी को उद्धव कहा गया था।
जी।
पर कहीं कहीं उद्धव वो उनको भी बोल देते हैं, बिहारी जी को भी
जी जी जी।
खटृति में। हाँ जी, हाँ जी।
दीदी ये बात करते करते एक और प्रश्न आया कि वो लीला तो जो ग्यारह दिन की लीला में जो भी जीव थे, वो जो व्रज के जो भी जीव थे वो व्रज के सारे जीव को तो हमने अखंड कर दिया सबलिक के मा- अ, सबलिक के कारण में।
हम्म।
सारे नहीं, सारे नहीं
सारे
सबलिक के कारण में व्रज के जीव तो अखंड हो गए जो सानिध्य में आए थे वो।
सानिध्य,
जी, जो सानिध्य में आए थे वो। जी
सानिध्य।
जी।
जी
तो ये जो नए जीव बने आज जो हमें ट्रैवल करके लेकर आए, तो वो जीव तो नए ही है ये ब्रह्मांड के लिए तो, और वह उन्हीं से ही प्रतिबिंब लीला स्टार्ट हुई।
जी बिल्कुल सही। जी।
तो उन ये जीव को पता चला कि अघासुर बघासुर को मार दिया था,
उनको तो अघासुर बघासुर पता ही नहीं कौन थे।
पता ही नहीं।
तो तो दुनिया को कैसे पता चला?
बाकियों ने बताया होगा ना भाई, साथ वालों ने।
Rajji को पता हाँ, फिर?
<laughs>
हाँ,
जो भी साथ में आया वो तो अखंड हो गया।
नहीं, बाकी तो बता सकते।
ये ईश्वरी सृष्टि भी तो आई हुई है भाई, सारे उन्होंने भी सा-, साथ वालों से कुछ तो सुना ही होगा।
हाँ। नहीं होगा।
जी दीदी जी।
हम्म।
जी।
दो दिन से आए नहीं ना, तो आज बोल रहे थे मुझे दीदी से बात करवा दो, मुझे दीदी से बात करवा दो।
अरे वाह,
आंखों का ऑपरेशन हो गया दीदी उनका।
हाँ जी प्रणाम जी, बहुत सुंदर।
जी, प्रणाम जी। प्रणाम जी।
सुंदर साथ जी, मंडे के लिए नाम आई होप आपकी टीम्स में से शांता जी को भेजे जा चुके हैं। अभी तक नहीं भेजे तो कृपया जल्दी से जल्दी अपने नाम शिल्पा जी, शांता जी तक जरूर पहुंचा दीजिए, क्योंकि आपकी टीम रह ना जाए इसमें पीछे। दो नाम अभी चाहिए और उसके बाद वाले नाम भी, दो को बोल्ड करके बता दीजिए, बाकी सारे नाम भी भेज दीजिए कि ये भी बोलना चाहते हैं, ताकि हर सहयोगिता के बाद आपकी टीम के मेंबर को लिया जा सके। स्पेशली जो पहली बार सीख रहे हैं वो जरूर, और जिन्होंने पहले सीखी हुई है पर सहयोगिता में बैठकर अनुभव नया ही हुआ है वो भी अपने नाम लिखवाइए, कोई पीछे ना रहिए सुंदर साथ जी। हाँ जी जी, कोई और प्रश्न किसी के हृदय में आ रहा हो तो पूछ सकते हैं। पहले कोई प्रश्न किसी के हृदय में आ रहा हो तो पूछ सकते हैं। और पूरी रिपोर्ट आज की श्रीनिवास अंकल नहीं बताएंगे, आज से, आज से हम पूरी रिपोर्ट कार्यक्रम की नहीं बताया करेंगे कि इन्होंने ऐस, इन्होंने गायन बहुत अच्छा किया, इन्होंने ऐसा, क्योंकि बिल्कुल जिस्ट बताएंगे कार्यक्रम का। यदि एक या दो चीजें अच्छी लगी हो, क्योंकि दोहराएंगे नहीं, हमारे पास अब समय नहीं बचा उतना कि पूरे कार्यक्रम को दोहराया जाए। तो आप मुझे बताइए श्रीनिवास अंकल पक्का या तो कोई उत्तर देने वाले हैं या फिर सुंदर साथ से कोई प्रश्न करने वाले हैं। प्रणाम जी। <laughs> प्रणाम।
प्रणाम जी। जब एक्चुअली क्या था, बीच में नेटवर्क चला गया और शिल्पा जी ने एक क्वेश्चन पूछा था और ये हमारा तो ये पीछे बाहर निकल गया उस वक्त, और वो क्वेश्चन जो था वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था।
ओ जी,
अब उसको ना थोड़ा सा एक मिनट के लिए उसमें प्रकाश द्वारा से डाल दें तो बहुत बेटर होगा।
कौन सा था पर?
वो क्वेश्चन कुछ जो है शिल्पा जी ने उस वक्त पूछा था और निकल शायद विष्णु जी के बारे में है, प्रतिबिंब के लीला के बारे में।
वो तो याद करना पड़ेगा, या फिर आप ना YouTube में देख लीजिएगा अंकल, अगर प्रश्न मिल जाएगा, ठीक है ना। YouTube लाइव में अभी भी चल रहा होगा, वो अभी भी मिल जाएगा इसी समय भी
अच्छा।
ना। हाँ जी, प्रणाम जी, प्रणाम जी। हाँ जी, मैं एक बार जयकारा लगा के रिकॉर्डिंग ऑफ करती हूँ, फिर आते हैं सुंदर साथ जी। बोलो Shri Prannath प्यारे की जय, बोलो श्री सतगुरु महाराज की जय।
हरे की जय, सदगुरु की जय।
प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम।